हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Competition Community के यूट्यूब चैनल में। मैं हूं सौरभ और आप लोग देख रहे हैं SSC CHSL का यूट्यूब प्रोग्राम। इस वीक की अगर मैं बात करूं तो maths में हम तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पढ़ेंगे, जो कि है Average, मिक्सचर एंड alligation. तो इस हफ्ते में तीन वीडियोस जो आएंगे उसमें से एक वीडियो Average का रहेगा, दो वीडियो जो है मिक्सचर alligation का रहेगा। इससे आपका जो है एक सवाल फिक्स्ड है आउट ऑफ 25, यानी कि 25 में से एक, कभी-कभी दो सवाल भी आपको देखने को मिल सकता है। अगर इस हफ्ते के तीन वीडियोस आप देखेंगे तो कम से कम आपके एक से दो मार्क्स तो कंफर्म हो ही जाएंगे 25 सवाल में आपके प्री एग्जामिनेशन से, ठीक है। तो जहां तक मैं बात करूं इस वीडियो की, तो हम यहां पर Average डिस्कस करने वाले हैं। Average का जो लेवल ऑफ डिफिकल्टी होता है एग्जाम में, कभी-कभी इजी होता है, आसान सवाल आ जाता है, कभी-कभी इजी तो नहीं होता लेकिन कैलकुलेटिव जरूर होता है। अब देखिए ये जो कैलकुलेशन है इसको भी हम आसान बना सकते हैं अगर हम सीखें कि इसे आसान बनाना है तो कैसे बनाया जाए। तो मेरा फोकस इस वीडियो में ना सिर्फ आपको Average का कॉन्सेप्ट बताने पर रहेगा, बल्कि इस कैलकुलेशन को कैसे इजी करना है इसके ऊपर भी हमारा ध्यान रहेगा। तो यहां पर मैं आपको कुछ मैथमेटिकल ट्रिक्स बताऊंगा जिससे हम Average को फटाफट कैलकुलेट कर सके, लेकिन इस ट्रिक को समझने के लिए आपको समय देना होगा, आधे घंटे 15-20 मिनट तक कम से कम आपको यहां पर समय देना होगा, क्योंकि उसको जो ट्रिक जो हम लगा रहे हैं वो उस ट्रिक के ही बात नहीं करेंगे बल्कि उसका बैकग्राउंड भी बात करेंगे कि ऐसा हो क्यों रहा है, ठीक है। तो अगर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि सारे नोटिफिकेशंस आपको टाइमली मिल जाए। और अगर नोटिफिकेशन नहीं भी मिल रहा है तो आप इस चीज को ध्यान रखिए कि 12 बजे मंडे टू फ्राइडे आपको दो लेक्चर्स यानी कि maths और रीजनिंग में से आपको मिलता है, इन दोनों सब्जेक्ट्स में से एक लेक्चर आता है। इवनिंग में 5 बजे आपको शाम को इवनिंग में 5 बजे Monday to Friday either from English और जीएस आपको मिलता है, यानी कि maths, इंग्लिश, रीजनिंग, जीएस चारों सब्जेक्ट्स के वीडियोस आपको मंडे टू फ्राइडे मिल रहे हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। तो इसलिए आप यहां पर इसका फुल फायदा उठाइए, ठीक है। साथ ही साथ आपको प्रैक्टिस शीट जो प्रोवाइड कराई थी संडे को, उसका उसका आंसर कीज आपको वेडनेसडे को प्रोवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो वो आप वेबसाइट पे चेक कर सकते हैं। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं Average यानी कि औसत को। इस वीडियो में हम पहले स्टार्ट करेंगे इसके डेफिनेशन से। तो सबसे पहली बात डेफिनेशन की अगर मैं बात करूं तो यहां पर आपके Average यानी औसत का डेफिनेशन होता है सम ऑफ टर्म्स यानी मूल्यों का योग बटे नंबर ऑफ टर्म्स यानी मूल्यों की संख्या। यानी कि अगर कुछ संख्या हमें दी हुई है, ठीक है, कुछ नंबर्स हमें दिए हुए हैं, इसका यदि Average निकालने की बारी आई तो क्या करना है, इन सबको जोड़ देना है, डिवाइडेड बाय जितनी संख्या उसको डिवाइड कर देना है, तो एक Average निकल के आ जाता है। इसी को हम क्या कहते हैं, Average, ठीक है, एक नंबर निकल के आएगा। जैसे कि यहां पर आपको 5 नंबर दिया था, 45, 55, 60, 75, 80, इसका आपको Average निकालना है तो क्या करना होगा, इन सभी नंबर्स को जोड़ने होंगे। इन सभी नंबर्स को एक बार जोड़ेंगे फटाफट, 45 प्लस 55 प्लस 60 प्लस 75 प्लस 80 कितना हो जाएगा, 45 प्लस 55 हो गया 100, 100 में 60 जोड़ोगे तो 160, 160 में इस 80 को पहले जोड़ेंगे तो 240 आएगा। इसमें अगर मैं इसे भी जोड़ दूं 75 तो कहीं ना कहीं ये बन जाएगा 315, और 315 बटे 5 करने पर 63 आ रहा है, ठीक। तो ये तो हो गया Average.
अब देखिए इसी फॉर्मूले को, इसी फॉर्मूले को अगर मैं थोड़ा सा रीअरेंज करूं तो रीअरेंज करने पर कहीं ना कहीं ये वैल्यू आएगा कि जो सम ऑफ टर्म्स होता है वो क्या है, तो average multiplied by number of terms, यानी कि सम बराबर होता है Average मल्टीप्लाइड बाय नंबर। और Average क्या होता है, Average होता है सम डिवाइडेड बाय नंबर। तो ये दो फॉर्मूलेस आपको याद रखना है, ठीक। सम क्या होता है तो average multiplied by number, average क्या होता है तो सम डिवाइडेड बाय नंबर। ये दो फॉर्मूलेज जो है मेन फॉर्मूलेज है Average के, ये आपको समझना होगा, इसको लिख के रखिए बड़े-बड़े अक्षरों में ताकि ये चीजें आपको याद रहे, और इसी के बेस पे सारा Average चलता है, ठीक। सवालों जो है वो मैं बहुत सारे यहाँ पर कराऊंगा, एग्जाम से पैटर्न के रिलेटेड ही कराऊंगा, ठीक है। तो जो प्रीवियस ईयर में आए हैं लगभग उसी के पैटर्न में, और आने वाले समय में जिस तरीके के सवाल आपके एग्जाम में आने को चांसेस रखते हैं सारे मैं यहाँ कवर कराऊंगा। चलिए अब देखिए यहां पर इस 63 नंबर का मतलब क्या है। इस 63 नंबर का मतलब यह है कि औसतन यानी ऑन एन Average सभी वैल्यूज को हम 63 ले सकते हैं, क्योंकि 63 मल्टीप्लाइड बाय 5 यदि मैं करूं, 63 मल्टीप्लाइड बाय 5 यदि मैं करूं तो कितना आएगा, आप कहोगे 15, यहां पे 30, 315 आएगा, जिसका जो सम अगर देखोगे तो इन सब का सम भी कितना था, तो इतना ही था। मतलब कि ये जो सम है इसकी जगह पे मैं क्या लिख सकता हूं, 63 प्लस 63 प्लस 63 प्लस 63 प्लस 63, इस तरीके से हम इसको तोड़ के लिख सकते हैं। तो Average का मतलब यही है कि पांचों संख्या को हम 63 के रूप से हम उसको एक्सप्रेस कर सकते हैं, लेकिन एक्चुअली में ऐसा नहीं है। एक्चुअली में यदि आप इसमें देखेंगे तो वैल्यूज जो है कहीं ना कहीं 63 से कुछ वैल्यू ज्यादा है, कुछ वैल्यू कम है। अब कितना ज्यादा है कितना कम है उसके ऊपर थोड़ा सा मैं नजर यहां पे लगा लेता हूं। देखिए जैसे कि अगर मैं 63 और 45 के डिफरेंस की बात करूं तो 63 और 45 की अगर मैं बात करूं, ये अगर 43 होता तो ये 20 कम होता, लेकिन दो ज्यादा है मतलब ये 18 कम है। ये 45 नंबर जो है 63 से 18 कम है। 55 की अगर मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं ये 63 से 8 कम है। 60 की बात करूं तो 63 से कहीं ना कहीं 3 कम है। इस 75 की अगर हम बात करें तो 63 से कितना ज्यादा है, तो आप कहोगे सर 12 ज्यादा है। और 80 की बात करूं तो कहीं ना कहीं 63 से ये 17 ज्यादा है। अब आप देखिए कि यहां पर जो वैल्यूज ज्यादा हैं और जो वैल्यूज कम है, इसको अगर हम इकट्ठा करके जोड़ते हैं तो कहीं ना कहीं यहां पर आप देखोगे कि 3 यहां पर जुड़ेगा 11 होगा, इसको जोड़ेंगे तो माइनस का 29 आएगा, ठीक है, 18 को जोड़ने पर। यहां देखोगे तो 12 और 17 को जोड़ने पर कहीं ना कहीं 29 आ रहा है। मतलब कि ओवरऑल अगर हम यहां पर अलग-अलग वैल्यूज का इस Average 63 के साथ डिफरेंस लेकर ऐड करें तो कहीं ना कहीं जो नेट डिफरेंस निकल के आ रहा है इसको यहां पर जीरो आ रहा है। ये जो प्रोसेस हमने यहां पे किया कि हम Average से इसका डिफरेंस देख रहे थे, हर एक टर्म का जो डिफरेंस देख रहे थे, ये Average से जो हर एक टर्म का हम डिफरेंस देख रहे थे, इसी को ही हम कहते हैं deviation करना, deviation.
इसी को ही हम क्या कहते हैं, deviation. ठीक, मतलब कि किसी वैल्यू से अगर हम इस सभी वैल्यूज का deviation लें तो एक्चुअली अगर ये नंबर जो है वो Average ही हुआ तो नेट deviation जो निकल के आएगा वो जीरो निकल के आएगा। बात समझ में आ रही है? मतलब कि अगर मैं यहां पर 63 को ही ले लूं यहां से Average और सबसे इनका deviation लूं तो कहीं ना कहीं यहां पर जीरो आएगा। ठीक, तो इस deviation का जो है एडवांटेज बहुत होता है, इसी से आपकी कैलकुलेशन भी इजी होती है। ठीक है, चलिए अब मैं यहां से कुछ बातें आपको बताता हूं। जैसे कि सपोज करिए कि मुझे Average नहीं पता इन सब वैल्यूज का क्या है, मैं इस प्रोसेस से फॉलो नहीं करना चाहता, मैं चाहता हूं कि कोई सिंपल तरीका मुझे पता चले। तो मैं अंदाजे एक ऐसा वैल्यू ले लूंगा जो कहीं ना कहीं इसके बीच में लाई करेगी। मतलब देखिए Average जो है वो सबसे बड़े वैल्यू से बड़ा नहीं हो सकता, सबसे छोटे वैल्यू से छोटा नहीं हो सकता। तो Average कहीं ना कहीं 45 से 80 के बीच में होगा। मैं स्मार्टली क्या चूज कर लेता हूं, मैं मान लेता हूं कि ये जो 60 है ये Average है, 60 Average है। ठीक है, तो मान लेते हैं कोई भी वैल्यूज आप मान के चल सकते हैं, मान लेते हैं कि थोड़ी देर के लिए 60 Average है। अब हम क्या करेंगे, यहां से हम डिविएशंस के ऊपर Average लगाएंगे, यानी कि 60 में जो deviation आ रहा है उसको हम देखेंगे। अगर 45 की मैं बात करूं तो 60 से ये 15 कम है तो माइनस का 15 कर लेते हैं। 55 की अगर मैं बात करूं तो 60 से 5 कम है तो माइनस का 5 कर लेते हैं। 60 की मैं बात करूं तो ना ये कम है ना ज्यादा है, मतलब यहां पे जीरो का deviation है। 75 की अगर मैं बात करूं तो कहीं ना कहीं ये 15 ज्यादा है, और 80 की बात करूं तो कहीं ना कहीं ये 20 ज्यादा है। और क्योंकि यहां पर 5 वैल्यू है, 1 2 3 4 5, तो मुझे यहां पर 5 से एक बार डिवाइड भी करना होगा। अब यहां से अब देखेंगे कि ये जो माइनस का 15, ठीक, माइनस का 15 था यहां पे, माइनस का 15 और आगे यहां पर 5, यानी कि इन दोनों को यदि मैं जोड़ दूं तो माइनस का 20 हो रहा है, ये प्लस के 20 से कट जाएगा। तो अल्टीमेटली क्या हुआ, 60 प्लस यहां से आप देखेंगे कि 15, 15 बचा हुआ था deviation डिवाइडेड बाय 5, कहीं ना कहीं आपका जो Average आ रहा है वो कहीं ना कहीं 63 का 63 ही आ रहा है। तो ये होता है deviation, यानी कि deviation के जरिए एज्यूम्ड मीन लेकर हम यहां से इसको Average निकालें। ठीक है, तो ये सारी चीजें स्टैटिस्टिक्स में हम पढ़ते हैं, बट हमें वो स्टैटिस्टिकल टर्म्स तक जाना नहीं है। हम यहां पर Average के तहत ही इसको याद रखेंगे कि हम यहां पर कोई भी वैल्यू को यहां से जो आपको आसान लग रहा है उस वैल्यू को मैंने Average मान लिया और उस Average को मानने से मेरे जो सारे डिविएशंस थे उस पर मैंने Average लगाया। यानी deviation यानी कि यहां पर जो सम में जो डिफरेंस आ रहा है उसके एक एक वैल्यू से जो डिफरेंस आ रहा है उसका मैंने सम निकाल दिया। अगर वैल्यू कम है तो माइनस किया, अगर वैल्यू ज्यादा है तो प्लस किया, डिवाइडेड बाय क्या किया तो 5, क्योंकि 5 संख्या है और इसका जो Average आया उसको हमने यहां पर एक बार जोड़ दिया, क्योंकि हम ये मान के चल रहे हैं कि Average क्या है तो 60 है। मतलब हम ये मान के चल रहे हैं कि ये भी 60 है, ये भी 60 है Average, ये भी 60, ये भी 60, ये भी 60। तो ऐसे केस में समझ में आया कि deviation जो है वो 15 ज्यादा आ रहा है, मतलब Average जो है वो 60 से 15/5 ज्यादा आएगा, क्योंकि ये 15 जो है वो सम में है, पांचों में बट जाएगा। ऑल 5 वैल्यूज में बांटने का मतलब 15/5 करना, यानी 3 से Average ज्यादा बढ़ाएगा। ठीक, अब देखिए कुछ चीजों के जरिए मैं यहां पर आपको समझाने की कोशिश करता हूं। सपोज करिए कि दो व्यक्ति हैं ए और बी, ए और बी दो व्यक्ति हैं, ठीक है, इन दोनों के पास कंबाइंड 100 रुपया है, इन दोनों के पास कंबाइंड 100 रुपया है, मतलब कि इनका जो Average है वो क्या है, Average इनका है 50, ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि Average क्या होता है, Average होता है सम डिवाइडेड बाय नंबर, यानी 100 बटा दो करोगे तो कहीं ना कहीं Average जो आएगा वो 50 का आएगा। क्लियर? मतलब देखिए इस 50 के Average आने का मतलब यह है कि एक व्यक्ति के पास अगर 50 रुपया है तो दूसरे व्यक्ति के पास भी 50 रुपया है, करेक्ट, यही होगा। अब यहां से आप कुछ चीजों को समझने की कोशिश करिए कि अगर मैं यहां से एक व्यक्ति को 1 रुपया कम दे दूं, मतलब इस ए को मैं 1 रुपया कम दे दूं, मतलब इस व्यक्ति को कितना दे दूं तो 49। अब क्योंकि यहां पर Average 50 है तो इनका सम 100 फिक्स हो गया, तो कहीं ना कहीं अगर एक को मैंने 1 रुपया कम दिया तो दूसरे को मुझे 1 रुपया ज्यादा देना होगा, तब जाके ये वैल्यू जो है 51 बनेगा और इसका सम जो है वो कहीं ना कहीं 100 का 100 रहेगा, सॉरी 100 का 100 ही, 100 का 100 ही रहेगा, 100 का 100 ही रहेगा, ठीक। यानी कि समझिए कि अगर यहां पर वैल्यू को मैंने अगर 3 बढ़ा दिया, इसको मैंने क्या किया, इसको मैंने 3 ज्यादा दिया होता तो ये वैल्यू 53 बन जाता, और क्योंकि मुझे नेट deviation अराउंड 50 जो कि इसका Average है वो सेम होना चाहिए, तो दूसरे वैल्यू को 3 ज्यादा देना पड़ेगा, क्योंकि अगर इसने ज्यादा ले गया तो दूसरे वाले को इसका नुकसान सहना होगा, अगर ये कम लेता है तो इसको फायदा होगा, इसको अगर ये ज्यादा ले जाता है तो इसको नुकसान होगा, यानी कहीं ना कहीं 47, यानी कि टोटल वैल्यू जो है वो 100, ये चेंज नहीं होने वाला है। इसी को हम कहते हैं deviation अप्रोच, इसी का हम भरपूर मात्रा पे यूज करेंगे, ठीक है। अब देखिए यहां से अब इस चीज को मैं थोड़ा सा और आगे लेकर चलता हूं। जैसे कि मान लीजिए तीन व्यक्ति हैं, तीन व्यक्ति हैं ए बी और सी, ए बी और सी, ठीक, ए बी और इसके साथ एक सी व्यक्ति और आ गया, इनका जो सम है वो कहीं ना कहीं 150 है। 150 होने का मतलब यह है कि यहाँ पर Average की अगर बात होगी तो कहीं ना कहीं अगर वैल्यू ये पच-, 150 बटा तीन करोगे तो फिर से Average आपका 50 ही आएगा। कहने का मतलब ये कि इसके पास भी 50 रुपया, इसके पास भी 50 रुपया और इसके पास भी 50 रुपया, ठीक। अब देखिए यहां से थोड़ी सी बातों को समझने की कोशिश करिए कि अगर मैंने यहां पर पहले वाले व्यक्ति को 52 दिया, दूसरे वाले व्यक्ति को मैंने 53 दे दिया, मतलब पहला वाला व्यक्ति 2 रुपए ज्यादा ले गया, दूसरा वाला व्यक्ति 3 रुपए ज्यादा ले गया। मतलब अगर 2 और 3 के साथ अगर 50 Average आप कह रहे हैं तो कहीं ना कहीं अगर 5 ज्यादा ले गए पहले के दो व्यक्ति तो इस 5 का नुकसान किसको करना होगा, सी को करना होगा। यानी इसको अब जो हम दे सकते हैं वो इसमें 5 कम करके ओवरऑल फिफ्टी सॉरी 45 ही दे सकते हैं, इससे ज्यादा हम नहीं दे सकते इसको। तो इसी को हम क्या कहते हैं, तो deviation कहते हैं, तो क्योंकि यहां पर सम जो है वो 150 का होना चाहिए। अब सपोज करिए कि मैंने इसको 10 कम दिया, 10 कम दिया तो ये कितना हो जाएगा, ये कहीं ना कहीं 40 हो जाएगा। और मैंने आपको एक इंफॉर्मेशन ऐसा दे दिया कि बी बराबर सी है, मैंने आपको क्या बता दिया, एक इंफॉर्मेशन दे दिया कि बी बराबर सी है।
तो आप कहेंगे सर हमको तो ये पता है कि अगर ये 50 का Average कह रहा है तो ये भी 50 होना था, ये भी 50 होना था, ये भी 50 होना था। क्योंकि ये 40 है तो यहां पर 10 कम हुआ, मतलब बी और सी में ओवरऑल की अगर हम बात करें तो इन दोनों में ओवरऑल हमें 10 ज्यादा हो देना होगा। और क्योंकि ये दोनों बराबर है तो मैं इसमें भी 5 ज्यादा दे दूंगा और इसमें भी 5 ज्यादा दे दूंगा। मतलब मैंने क्या किया, इनके Average की अगर मैं बात करूं तो बी और सी, बी प्लस सी जो है, चलिए सम की अगर बात करें तो ये 50 प्लस 50 होना चाहिए था, यानी 100 होना चाहिए था, प्लस एक्स्ट्रा जो है इन लोग को 10 और लेकर जाना पड़ेगा, मतलब 10, ये हो जाएगा इनका सम, ये हो जाएगा इनका सम। लेकिन अगर इसके Average की बात करें, हम इसके Average की बात करें तो बी प्लस सी का जो Average है, इन दोनों का जो Average है वो कहीं ना कहीं 50 ही होना चाहिए, होना चाहिए था, क्योंकि अगर ये 50 है तो ये भी 50, ये भी 50 है, सारी चीजें 50 होनी थी। लेकिन क्योंकि यहां पर 10 ज्यादा मिल रहा है, पहले 10 कम मिल रहा है पहले वाले को, तो इसको 10 ज्यादा मिलेगा और इस deviation पे जाके हम क्या कर लेंगे, डिवाइडेड बाय 2 कर लेंगे। मतलब 50 के Average में हम क्या करेंगे, प्लस का 2 कर लेंगे, तो ये सॉरी 5 कर लेंगे, मतलब कहीं ना कहीं कितना आ गया, 55 आ गया। तो देखिए जब Average की बात हो रही है, जब इनके Average की बात हो रही है बी और सी की, तो हम यहां पर डायरेक्टली 50 लिखेंगे और deviation जो वैल्यू है उसमें डिवाइडेड बाय जितने लोग हैं उसको यहां पर डिवाइड कर देंगे, क्योंकि पहले वाले में कम लेकर गया था तो यहां ज्यादा देना पड़ रहा है। अगर पहला वाला ज्यादा लेकर जाता तो यहां पर मैं माइनस कर देता, क्योंकि बैलेंस होना चाहिए deviation में, ठीक। यहां पर अगर आप देखेंगे तो बी प्लस सी, यहां पर मैं सम की बात कर रहा हूं इसलिए यहां पर 100 लिखा हुआ है और यहां पर भी हम सम पे ही बात को खत्म कर रहे हैं। लेकिन जब Average की बारी आती है तो यहां पर 50 लिखना होगा, क्योंकि दो जनों का Average 50 है, यानी तीनों का Average 50 था, प्लस यहां पे 10 कर रहे हैं क्योंकि पहले वाले व्यक्ति ने 10 कम ले गया तो यहां पर 10 ज्यादा ले जाएगा। लेकिन जब Average की बात हो रही है तो जितने लोग हैं ये 10 उन सभी में बटेगा, तो यहां पर डिवाइडेड बाय 2 करना मत भूलना क्योंकि ये Average है, ठीक। तो यहां से अगर आप मुझसे पूछे कॉन्सेप्चुअली कि क्या हुआ, तो ये 10 को हमने यहां 5 एक्स्ट्रा दिया तो 55, इसको भी एक्स्ट्रा दिया तो 55, यानी 55 55 का वैल्यू हो जाएगा, वही यहां पर Average निकल के आ रहा है, ठीक है। तो यही है deviation के बैकग्राउंड की स्टोरी की अगर मैं deviation आगे कहूं तो deviation क्या है कि नेट deviation जो होता है अराउंड Average जीरो होना चाहिए। तो अगर कोई 3-4 लोगों का Average दिया हुआ है, इसमें से अगर सपोज 4 लोग का Average दिया है, 3 लोग का Average आपको दिया है, तो प-, चौथे व्यक्ति का क्या Average होना चाहिए ये आपको निकालना आना चाहिए विद deviation, क्योंकि नेट deviation जो है वो कहीं ना कहीं जीरो होता है। चलिए अब हम आते हैं वापस और कुछ बातों के साथ यहां पर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम आएंगे क्रमागत consecutive numbers with common difference, यानी कि क्रमागत संख्या जिन पे अंतर समान हो, जैसे कि आप जानते हैं AP, arithmetic progression, arithmetic progression, ठीक है।
अर्थमेटिक प्रोग्रेशन यानी कि समानांतर श्रेणी। समानांतर श्रेणी जो है मैंने आपको इसके ऊपर पढ़ाया भी हुआ है नेचुरल नंबर्स में, स्टार्टिंग में नंबर सिस्टम में जब हम डील कर रहे थे इन सभी चीजों से, वहाँ पर आपने देखा था कि कंसेक्यूटिव टर्म्स यानी कि क्रमागत संख्याएँ जो है इसके बीच का अंतर यदि समान होता है तो इसी को हम क्या कहते हैं, तो एपी कहते हैं। तो कहीं ना कहीं हम यहाँ पर किसकी बात कर रहे हैं, इनडायरेक्टली हम अर्थमेटिक प्रोग्रेशन की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो वहाँ से अब मैं कुछ बातों से रिलेट करता हूँ। जैसे कि देखिए ये क्या है, ये नेचुरल नंबर्स की सीरीज है जो कि 11 से स्टार्ट हो रही है। यहाँ पर डिफरेंस कितने का आया, 1 का आया, 1 का आया, 1 का आया, 1। इसके Average निकालने की बात करेंगे तो Average हो जाएगा 11 प्लस 12 प्लस 13 प्लस 14 प्लस 15 डिवाइडेड बाय 5। तो जब जोड़ोगे तो कहीं ना कहीं यहाँ पर कितना आ गया, 10 10 10 10 10, 5 बार हो गया 10। 50 के बाद 1 2 3 4 5 जोड़ोगे तो 15 आ गया, मतलब कहीं ना कहीं 50 में 15 जोड़ रहे हो तो 65 आ रहा है, 65, ठीक, डिवाइडेड बाय यहाँ पर 5 आएगा, मतलब Average जो आया वो 13 आया। कुछ रिजल्ट्स हम निकाल लेते हैं, ठीक। जब कॉमन डिफरेंस सेम हो उस केस में रिजल्ट्स कुछ निकाल लेते हैं। जैसे सेकंड वाला एग्जांपल आपके स्क्रीन पर है, यहाँ पर आप देख रहे हैं दो दो का डिफरेंस है, यानी कि सम क्रमागत संख्याएँ हैं। इसमें जब Average निकालने की बारी आएगी तो 32 प्लस 34 प्लस 36, ठीक है, प्लस 38 प्लस 40, यही हो रहा है। इसका Average बताइए फटाफट क्या हो जाएगा। अगर मैं इसे जोड़ता हूं तो 30 को मैंने कितने बार जोड़ा, तो आप कहोगे कि सर 5 बार जोड़ दिया, लेकिन यहां पर 2 ज्यादा है, यहां 4 ज्यादा है, यहां 6 ज्यादा है, यहां 8 ज्यादा है, यहां तो 10 ज्यादा है। मतलब कि 30 को 5 बार जोड़ने पर होगा 150। 2 और 8 को जोड़ देता हूं और 5 और 6 को जोड़ देता हूं तो 10 10 दो बार जुड़ गया 20 हो गया, और यहां 10 ज्यादा है, मतलब 150 में कहीं ना कहीं 30 ज्यादा हो रहा है, मतलब 180 बन जाएगा, और 180 इसका योगफल है, डिवाइडेड बाय 5 करने पर कहीं ना कहीं 36 आ रहा है, 36 आ रहा है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल, यहां पर तीसरा एग्जाम्पल है जिसके बीच में क्रमागत संख्याओं का अंतर समान है। आप लोग देख पा रहे होंगे इसमें 10 का अंतर है, इसमें भी 10 का अंतर है, इसमें भी 10 का अंतर है। इसका Average यदि हम निकालें, इसका Average हम निकालें तो बनेगा 55 प्लस 65 प्लस 75 प्लस 85 बटे में 4 संख्या है, इसको जोड़ने पर जो वैल्यू आएगा 140 प्लस 140 जो कि हो जाएगा 280 डिवाइडेड बाय 4 जो कि 70 का Average देगा। यहाँ पर 70 का Average यहाँ पे आ रहा है। अब यहाँ से हम आते हैं नेक्स्ट वाले एग्जांपल में, यानी कि एक और लास्ट एग्जांपल देखते हैं जिसमें फिर से यहाँ 10-10 का अंतर है, यहाँ पर भी 10 का अंतर, यहाँ पे भी 10 का अंतर, नेक्स्ट वाले में फिर 10 का डिफरेंस, 10 का डिफरेंस और 10 का डिफरेंस। यहाँ पर जब Average निकालने की बात होगी तो 10 प्लस 20 प्लस 30 प्लस 40 प्लस 50 प्लस 60, इन सभी को जोड़ने पर कितना आएगा, ये 30 प्लस 30, 60 प्लस 40, 100 हो गया, 100 में 50 जोड़ोगे 150 होगा, 150 में 60 जोड़ोगे तो 210 आएगा, 210 में डिवाइडेड बाय 6 करने पर जो Average आ रहा है वो आ रहा है 35। अब इतनी सारी चीजें जो मैंने लिखी उसमें आपको कुछ चीजें मैं समझाना चाहता हूं, एक एक करके सारी चीजें समझते हैं, ठीक। जब भी हम क्रमागत संख्याओं का Average निकालते हैं, क्रमागत संख्याओं का जिसमें अंतर समान है इसका Average जब निकालते हैं तो बीच की जो संख्या होती है वो कहीं ना कहीं Average के बराबर होती है। आप लोग देख पा रहे होंगे यहां पर Average कितना आया तो 13 आया था। आप बताइए बीच की संख्या क्या है, 13 है।
इस वाले में Average कितना आया था? 36 आया था। और यहां पर Average कितना है? तो 36। ये बीच की संख्या क्या है? 36। तो जब भी क्रमागत संख्याओं में अंतर समान होता है तो बीच की संख्या जो होती है वो Average के बराबर होती है। लेकिन यहां पर जब आप देख रहे होंगे तीसरे और चौथे वाले में एग्जाम्पल में तो Average कितना आया? 70 आया। इसको मैंने लाल कलर में लिखा है, इसको मैंने येलो कलर में लिखा था, ठीक है। अब देखिए यहां पर 35 आया Average, लेकिन क्या यहां पे 35 दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। क्या पहले वाले में 70 दिख रहा है? नहीं दिख रहा है। लेकिन अगर आप इस सीरीज को गौर से देखें तो यहां पर टोटल नंबर ऑफ टर्म्स जो है 1 2 3 4 5 टर्म्स है। इसको भी देखेंगे तो कहीं ना कहीं 5 टर्म्स है, यानी कि यहां पे ऑड नंबर ऑफ टर्म्स है, विषम संख्याएं हैं यहां पर, ठीक है, विषम संख्याएं हैं। आपको यह समझना होगा कि टोटल नंबर ऑफ टर्म्स जो है वो कहीं ना कहीं विषम संख्याएं हैं। और यहां पर अगर देखें तो 4 टर्म्स है यहां पे, 4 टर्म्स, और इस वाले में भी 4 टर्म्स है, यानी कि कहीं ना कहीं सम संख्या है, ठीक। यहां पर कहीं ना कहीं 6 टर्म्स है, दूसरे पहले वाले में 4 टर्म्स था, तो सम संख्या है। तो जब ऑड नंबर ऑफ टर्म्स होती है उसमें एक मिडिल टर्म होता है, लेकिन जब इवन नंबर ऑफ टर्म होती है वहां पे 2 मिडिल टर्म होता है। जैसे कि इस वाले सीरीज की बात करें तो 2 मिडिल टर्म आ रहा है, एक आ रहा है 65, एक आ रहा है 75। इन दोनों का जब Average निकालोगे बटे में 2 करोगे तो कहीं ना कहीं 70 आएगा फिर से, और Average भी जो आया वो 70 आया। यहां पर भी आप देख रहे हैं 2 मिडिल टर्म्स है, क्योंकि यहां पर आगे 2 है पीछे भी 2 है, इन दोनों का Average निकालोगे तो 35 आएगा, और यहां पर जो Average आया ये भी कहीं ना कहीं 35 है, इसका 70 है, ठीक, इसमें 36 है और इसमें 13 है। तो Average जो होता है वो मिडिल टर्म के बराबर होता है। अगर ऑड नंबर ऑफ टर्म्स है तो एक मिडिल टर्म आएगा, लेकिन अगर इवन नंबर ऑफ टर्म्स है तो वहां पे 2 मिडिल टर्म आएंगे, इन दोनों मिडिल टर्म का Average Average के बराबर होगा, ठीक। पहला पॉइंट हो गया नोट डाउन। अब देखिए सेकंड पॉइंट आप नोट डाउन करेंगे कि Average जो होता है वो पहले आखिरी टर्म का Average के बराबर होता है। पहले और आखिरी टर्म को एक बार देख लेते हैं। यहाँ पे पहला टर्म यहाँ पे क्या है तो 11, यहाँ पे 15 है। 11 और 15 का Average निकालने जाओगे, 11 प्लस 15 होता है 26, डिवाइडेड बाय 2 करोगे तो 13 आ रहा है, कहीं ना कहीं Average जो है वो 13 आया। इस वाले टर्म में देखोगे तो 32 और यहाँ पे 40, 32 और 40 को जोड़ोगे तो 72 आ रहा है, 72 बटे 2 करने पर कहीं ना कहीं 36 आ रहा है, और Average भी कितना आया तो 36 आया। अब इसमें भी देखोगे तो 55 और 85 जोड़ने पर 140 आता है, डिवाइडेड बाय 2 करोगे तो कहीं ना कहीं 70 आएगा, तो एक बार फिर से Average के बराबर। यहाँ 10 और 60 है, 10 और 60 को जोड़ोगे 70 आएगा, 70 डिवाइड बाय 2 करने से 35 आ रहा है, यानी कहीं ना कहीं फर्स्ट और लास्ट टर्म का Average जो है ये भी आपके कहीं ना कहीं Average के बराबर होता है। अब जब फर्स्ट और लास्ट टर्म जो है वो कहीं ना कहीं Average के बराबर है, यानी प्रथम संख्या का और आखिरी संख्या का जो Average है वो Average के बराबर है, तो Average क्या हुआ, अगर मैं पहले टर्म को ए मान लूं और आखिरी टर्म को एल मान लूं तो ये हो जाएगा a plus L by two.
और जो सम होता है, ये सम क्या होता है? सम होता है average multiplied by number of terms. ये हमने देख लिया, ये तो अभी अभी देखा ना। सम जो होता है वो क्या होता है? Average multiplied by number of terms. तो अगर आपसे मैं पूछूं कि बताइए भाई इसका सम क्या है, तो आप कहोगे सर यहां पर तो सम जो है वो है छह नंबर्स, एक दो तीन चार पांच छह। तो जितनी संख्या है एन बटे दो और पहला टर्म प्लस लास्ट टर्म, कहीं ना कहीं एपी में हम ये फॉर्मूला देख चुके हैं और आप इस फॉर्मूले को अच्छे से जानते हैं। एक बार फिर से देखिए, average A plus L by two है और मल्टीप्लाइड बाय एन करने पर आपका सम निकल के आ जाएगा। ये चीज मैंने अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में आपको समझाया था, आज आपको समझ में आ गया होगा कि अर्थमेटिक प्रोग्रेशन में कहीं ना कहीं अगर ये फॉर्मूला लगता है तो क्यों लगता है। ठीक है, चलिए अब हम आते हैं, आगे बढ़ेंगे। यहां से कुछ सवाल देखते हैं, उसके पहले आप नोट्स बना लीजिए, ये आपको पीडीएफ में भी फॉर्मेट, पीडीएफ फॉर्मेट में भी मैं प्रोवाइड करा दूंगा। ठीक है, तो अगर पीडीएफ चाहते हैं तो आपको Competition Community के वेबसाइट में नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, वहां पे पीडीएफ अपलोड हो चुका होगा। चलिए इस लेक्चर का पीडीएफ, यहां पर Average क्या है तो मिडिल टर्म के बराबर होती है जब क्रमागत संख्याओं के बीच का अंतर समान है। दूसरा पॉइंट मैंने बोला कि मध्यम पद के Average के बराबर है, साथ ही साथ पहले पद और आखिरी पद यानी प्रथम पद और अंतिम पद का जो औसत होता है वो औसत के बराबर होता है। ये दो चीजें हमने यहां पर देखा, ठीक है, क्रमागत संख्याओं के रिलेटेड। अब आते हैं कुछ सवाल देखेंगे। पहला सवाल आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, दिया हुआ है average of seven consecutive odd number is 21, then find the largest number. सात क्रमागत विषम संख्याओं का औसत अगर 21 है तो सबसे बड़ी संख्या क्या है ज्ञात करिए। जब सात क्रमागत विषम संख्याओं की बात हो रही है तो आप खुद ही बताइए, यहां पर अगर मैं सात क्रमागत विषम संख्या की बात करूं तो बीच में एक ही टर्म आएगा और वो टर्म जो है कहीं ना कहीं 21 हो जाएगा, तो 21 जो है मिडिल टर्म हो गया। ठीक, क्योंकि आप जानते हैं Average बराबर मिडिल टर्म होता है। इससे बड़ी संख्या जो है, सबसे बड़ी संख्या पे अगर आपको जाना है तो प्लस दो करोगे तो 23 आएगा, इसमें प्लस दो करोगे तो 25, इसमें प्लस दो करोगे तो 27 आएगा। तो प्लस दो प्लस दो इसलिए हो रहा है क्योंकि हम यहाँ पे क्रमागत विषम संख्याओं की बात कर रहे हैं। क्रमागत विषम संख्या यानी कंसेक्यूटिव ऑड नंबर्स का मतलब दो दो का डिफरेंस में आपको बढ़ना है और सबसे बड़ी संख्या जो है कहीं ना कहीं 26, 27 आ जाएगा। बी सवाल का सही उत्तर है। क्लियर? सेकेंड क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है, the average of eight consecutive even number is 19, then find the smallest number. आठ क्रमागत विषम संख्याओं का औसत अगर 19 है तो सबसे छोटी संख्या क्या बताना है। तो मैं यहां पर आठ डैश डैश यदि बना दूं तो इसका Average जो है वो कहीं ना कहीं आपका 19 है, मतलब यहां पे कहीं ना कहीं वैल्यू 19 आएगा। जब आठ क्रमागत संख्याओं की बात हो रही है यानी कि यहां पर मिडिल टर्म दो होते हैं, उन दोनों मिडिल टर्म का जो Average होता है वो आपके Average के बराबर होता है। और जब हम सम संख्या की बात करें तो आप बताइए कि कहीं 19 उसका टर्म हो सकता है क्या? नहीं हो सकता, क्योंकि 19 अपने आप में एक विषम संख्या है। तो ये 19 जो है कहीं ना कहीं इसके पहले वाले नंबर 18 और 20 का Average से निकला होगा 19। और जब सबसे स्मॉलेस्ट वैल्यू की बात हो रही है तो आपको पीछे जाना है दो स्टेप, दो स्टेप पीछे तो 16, इसके दो स्टेप पीछे तो 14, इसके दो स्टेप पीछे तो 12, यानी सबसे छोटा नंबर कहीं ना कहीं जो है वो यहां से 12 निकल के आएगा। 12 is the smallest number. Clear है? तो सी जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। यहां तक बात समझ में आ गई। चलिए अब हमने दो एग्जाम्पल लिया जिसमें एक बार ऑड नंबर ऑफ टर्म्स थे, एक बार इवन नंबर ऑफ टर्म्स थे। इससे फास्ट आप कैलकुलेट नहीं कर पाएंगे। अब देखिए 61 कंसेक्यूटिव ऑड नंबर्स है जिसका Average जो है वो कहीं ना कहीं कितना है, तो Average है 107। ठीक, आपको निकालना क्या है, स्मॉलेस्ट नंबर। तो यहां से समझने की कोशिश करिए, जब 61 कंसेक्यूटिव टर्म्स की बात हो रही है तो बीच में जो टर्म होगा वो कहीं ना कहीं एक ही टर्म निकल के आएगा और वो एक टर्म जो है वो 107 होगा। इस 107 के आगे, इस 107 के आगे 30 टर्म्स होंगे और इस 107 के पीछे भी 30 टर्म्स होंगे। और 30 टर्म्स का मतलब यहां से आपको सबसे लास्ट वाला टर्म निकालना है। यदि मैं गिनती यहां से स्टार्ट करूं तो इसको मिलाते हुए टोटल 31 टर्म्स होंगे, ठीक। और 31 टर्म्स में दो दो टर्म के बीच में एक गैप होता है, मतलब कि इस 31 टर्म में कहीं ना कहीं 30 गैप बनेंगे और हर एक गैप में कहीं ना कहीं दो कम होगा। तो इस वैल्यू में आपको क्या करना है, माइनस का 60 करना है। माइनस का 60 करोगे तो लास्ट वाला नंबर जो आएगा वो 47 निकल के आएगा। जो उत्तर यहां पर सही है वो बी ऑप्शन होगा कि सबसे छोटी संख्या जो है वो कहीं ना कहीं 47 होगी। अब आपको यहां पर हो सकता है थोड़ा सा कंफ्यूजन हो रहा होगा कि मैंने ये फटाफट कैसे लिख दिया। जैसे कि समझिए यहां पर अगर मिडिल टर्म एक है, मिडिल टर्म एक है तो इसके आगे 30 टर्म, इसके पीछे 30 टर्म होंगे, क्योंकि टोटल हमारे पास 61 नंबर्स है जो कि ऑड है, तो मिडिल टर्म एक होता है। एक मिडिल टर्म अगर हो गया तो 61 में एक टर्म गया, बचा कितने, 60 बचे, तो 60 में से 30 आगे होने चाहिए, 30 इसके पीछे होना चाहिए, ठीक है। और हमें क्योंकि सबसे छोटी नंबर निकालनी थी तो सबसे छोटे नंबर मतलब यहां से 30 नंबर और होंगे। और अगर मैं यहां से गिनती स्टार्ट करूं तो 31 टर्म से, जैसे कि देखिए अगर मैं 1 और 2 लिखता हूं तो यहां पर 2 टर्म हो गए, 2 टर्म के बीच में जो गैप आता है वो एक गैप आता है। अगर मैं 3 लिख दूं तो 3 टर्म में 2 गैप आते हैं, 4 लिख दूं तो 4 टर्म में 3 गैप आते हैं। तो जितने नंबर ऑफ टर्म्स है उससे एक कम गैप होता है। और टोटल अगर आप यहां से स्टार्ट करें तो 31 टर्म्स है और इसमें कहीं ना कहीं दो दो नंबर यानी कि 2 2 का गैप आ रहा है, 30 गैप है ऐसे, तो मतलब वैल्यू 60 कम होगा। इसमें 60 माइनस करने पर जो सबसे छोटा वैल्यू आएगा वो कहीं ना कहीं 47 निकल के आएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन के ऊपर है। Average of 9 consecutive number is n, if the next number is also included then find the new average. ठीक, 9 क्रमागत संख्याओं का औसत जो है n है, यदि अगली संख्या को भी अगर हम इसमें सम्मिलित कर देते हैं तो नया औसत क्या होगा।
चलिए यहां पर 9 कंसेक्यूटिव नंबर्स का Average यदि n है तो n के आगे 1 2 3 4 नंबर होंगे, इसके पीछे 1 2 3 4 नंबर होंगे। मतलब ये n से 1 बड़ा होगा, ये n से 2 बड़ा होगा, ये n से 3 बड़ा होगा और ये n से 4 बड़ा होगा। मतलब इसके बाद वाले नंबर को यदि हम सम्मिलित करें तो n प्लस क्या होगा, 5 होगा। मतलब कि अगर मैं Average की बात करूं, Average हमारा पहले क्या था तो n था, हमने इसमें क्या जोड़ा, यानी कि अगर ये नंबर भी n होता तो कहीं ना कहीं Average में कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि एक और बार n ही जोड़ रहे हो। देखो आप यहां पर n Average कह रहे हो तो इसका मतलब क्या है कि आप सभी वैल्यूज को n ले सकते हैं, क्योंकि सभी वैल्यूज को n लेने पर नेट deviation जो है वो जीरो हो जाएगा, Average आपका n आएगा क्योंकि बीच की संख्या n है। साथ में आप ऐसे भी deviation से भी समझ सकते हैं कि सारे वैल्यूज को n लेने से भी Average वही रहता है, ठीक। लेकिन एक वैल्यू एक कम था तो एक वैल्यू एक ज्यादा, इस तरीके से 9 कंसेक्यूटिव नंबर्स जमे हुए। अब आखिरी वैल्यू में क्या है तो n से, ये n भी है, n से 5 ज्यादा है। अगर केवल n होता तो Average में कोई फर्क नहीं पड़ना था, लेकिन वैल्यू जो है वो कहीं ना कहीं 5 से ज्यादा है। जब Average की बात होती है तो टोटल जब नंबर बटेंगे, ये कितने नंबर में बटेगा, अब ये 10 नंबर हो गए तो ये 5 जो है 10 नंबर्स में बटेगा, यानी ये Average जो है n प्लस जीरो पॉइंट फाइव हो जाएगा। मतलब नंबर जो है कहीं ना कहीं 0.5 से इंक्रीज होगा। सी जो है सवाल का सही उत्तर है। आप 5 जोड़ रहे हैं ना इसमें, n प्लस 5 जोड़ रहे हैं, क्योंकि अगर ये नंबर n है तो ये n प्लस 1 है, ये n प्लस 2 है, ये n प्लस 3 है, ये n प्लस 4 है, और जो एक नंबर एक्स्ट्रा जुड़ा वो कहीं ना कहीं n प्लस 5 होगा, यानी 5 जोड़ना डिवाइडेड बाय 10 को विभाजित कर लेना, यानी Average जो है दशमलव पांच से बढ़ेगा। आगे बढ़ते हैं, average of all the odd numbers less than 100, 100 से कम सभी विषम संख्याओं का औसत बताइए क्या होगा। तो 100 से कम सभी विषम संख्याओं की औसत की अगर बात करें तो सबसे छोटा विषम संख्या जो है वो होता है 1, और सबसे बड़ा विषम संख्या देखिए 1 के बाद 3 आएगा, 3 के बाद 5 आएगा, 5 के बाद 7 आएगा, ये सभी विषम संख्या है, और सबसे बड़ा विषम संख्या होगा निन्यानबे, 99। तो आप खुद ही बताइए कि इसका जो Average है वो Average कितना हो जाएगा। आप कहेंगे सर इसमें तो ये तो क्रमागत संख्याओं का ऐसा पद बन गया जिसमें अंतर दो दो का बन रहा है, और जैसे ही अंतर दो दो का बना तो एक प्लस निन्यानवे बटे दो करोगे तो कहीं ना कहीं 50 का औसत आएगा, 50। तो Average जो है कहीं ना कहीं 50 हो जाएगा, तो बी इज द करेक्ट. इसी से आप सम भी निकाल सकते हैं क्योंकि नंबर ऑफ टर्म्स भी 50 है, 50 इंटू 50 वही होता है यहाँ पर Average, ठीक है। तो 50 का स्क्वायर आ जाता है इसका सम। तो सम के बारे में भी मैंने आपको डिस्कशन किया है कि first n odd natural numbers का सम कैसे निकालना है, first n even natural numbers का सम कैसे निकालना है, वहां भी कहीं ना कहीं आप इस रिजल्ट को यूज कर सकते हैं। Average तो 50 आया, नंबर ऑफ टर्म्स भी 50 है, तो number of terms into average से ही तो सम निकलता है। और कहीं ना कहीं हमने sum of odd natural numbers सीखा हुआ है जो कि एन स्क्वायर होता है, ठीक है। आगे पढ़ेंगे उसको फिर से एक बार रिवाइज करेंगे। The average of 58 consecutive even numbers is 371. Find the sum of first and the last number.
अगर यहां पर 58 कंसेक्यूटिव इवन नंबर्स का Average इतना है, कितना है, ठीक है, Average इतना है, इतना है, तो आपको पता होना चाहिए कि फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म का जो Average है वो भी इतना ही होता है। यानी फर्स्ट टर्म ए है, लास्ट टर्म एल है, इन दोनों का जो Average है वो Average के बराबर होता है, यानी 371 के बराबर होता है। अट्ठावन लगातार सम संख्याओं की औसत जो है वो कहीं ना कहीं आपका 371 था। पहली और आखिरी संख्या का योगफल याद करना है। हमें यह पता है कि जब क्रमागत विषम संख्या या सम संख्या की बात हो रही है, इनके बीच का अंतर समान होता है, तो औसत जो है वो बीच की संख्या के साथ साथ होने के साथ साथ आखिरी और पहली पद का Average भी होता है। तो डायरेक्टली पहले और आखिरी पद का Average जो है वो इसके बराबर होगा। तो पहली और आखिरी पद का जो योगफल है, सवाल था पहले आखिरी पद का योगफल निकालना, तो दो यहां भेजोगे तो मल्टीप्लाई होगा, तो ये बन जाएगा दो, यहाँ पे चौदह आएगा और ये सिक्स प्लस वन यानी कि सेवन फोर्टी टू जो है इसका औसत बन जाएगा सेवन हंड्रेड फोर्टी टू। तो डी इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक, समझ में आ गया, क्योंकि Average ना सिर्फ मिडिल टर्म के बराबर होता है, Average फर्स्ट और लास्ट टर्म के Average के भी बराबर होता है। तो यहां पर हम पहले और आखिरी टर्म के Average से इसको इक्वेट करेंगे तो कहीं ना कहीं सम निकल के आ जाएगा। पेन चलाने की भी आवश्यकता नहीं है, आप डायरेक्टली इसका दुगना कर सकते थे, जो वैल्यू दिया हुआ है थ्री सेवेंटी वन का दुगना आपका सेवन फोर्टी टू हो जाएगा। Next question, if the average of 34 consecutive odd numbers is 100, then find the difference between the first and the last number. ठीक है, 34 क्रमागत विषम संख्याओं का औसत जो है वो कहीं ना कहीं जो है वो कितना है, तो वो 100 है, 100 है। आपको बताना है कि आखिरी और पहली संख्या का अंतर कितना होगा, यह आपको बताना है यहाँ पे। देखिए अभी अभी मैंने आपको बताया जब थर्टी फोर, 34 नंबर्स की बात हो रही है, किसकी बात हो रही है, 34 नंबर्स की बात। 34 नंबर्स के बीच में टोटल 33 गैप्स बनेंगे और 33 गैप्स में आप बात कर रहे हैं कंसेक्यूटिव ऑड नंबर की, यानी कि क्रमागत विषम संख्याओं की। एक एक विषम संख्या, जब क्रमागत विषम संख्याओं की बात होती है तो एक गैप में दो नंबर्स होते हैं। तो इसमें क्या करना है, मल्टीप्लाइड बाय टू कर देना। मल्टीप्लाइड बाय टू यानी 66 का वैल्यू जो है इन दोनों के बीच का अंतर हो जाएगा। बी जो है सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। क्लियर, 66 जो है इसका उत्तर हो जाएगा। बाकी चीजों का जो 100 वगैरह दिया इसकी कोई आवश्यकता नहीं है, क्योंकि आपको डिफरेंस निकालना था। तो पहले और आखिरी टर्म्स में टोटल 34 टर्म्स है तो 33 गैप होंगे और 33 गैप का मतलब हर एक गैप में दो का डिफरेंस, तो 33 मल्टीप्लाइड बाय 2 करेंगे 66 आ जाएगा। क्लियर, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया, if the average of 35 numbers is x, if all the numbers are increased by 100 and then divided by 5 then find the new average. देखिए 35 संख्याओं का जो औसत है वो कहीं ना कहीं x था। यदि सभी संख्याओं को 100 से विभाजित, 100 से बढ़ाया जाता है और फिर 5 से विभाजित किया जाता है तो आपको बताना है कि औसत कितना होगा। देखिए जब भी हम कोई ऑपरेशन सभी टर्म्स में करते हैं, सभी टर्म्स में करते हैं तो ये Average में भी वैसा ही होता है। मतलब देखिए अगर Average कितना था, x था, इस x में कहा जा रहा है कि सभी टर्म को हमने क्या किया, सभी टर्म को हमने पहले 100 से बढ़ाया, तो Average जो है वो भी 100 से बढ़ जाएगा।
इसके बाद डिवाइडेड बाय फाइव, यानी सभी नंबर्स को अगर हम पांच से डिवाइड कर रहे हैं तो Average जो है ये भी फाइव से डिवाइड हो जाएगा। यही Average की खूबी है। अगर आप कोई वैल्यू को यानी कोई ऑपरेशन को सभी टर्म्स में कर रहे हैं तो वो वो Average में भी हो जाता है। मतलब हंड्रेड में जोड़ना फिर पांच से डिवाइड करना, तो इसका जो उत्तर हो जाएगा वो कहीं ना कहीं हो जाएगा x by five plus twenty. तो x by five divided by twenty यानी कहीं ना कहीं ए जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, यहां तक बातें समझ में आ गई? चलिए, आशा करता हूं ये सारी चीजें आपने नोट डाउन कर लिया होगा। मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगर Average यानी कि किसी वैल्यू का Average आपको दिया है, उस जितने भी टर्म्स है उस सभी टर्म्स में एक ही ऑपरेशन किया जा रहा है, यानी सब में हम हंड्रेड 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 जोड़ दिए और फिर सारे वैल्यूज को पांच से डिवाइड कर दिया, तो वही चीज Average में होगा। अगर पहले Average एक्स था तो इसको सौ से बढ़ाना होगा डिवाइडेड बाय फाइव, तो x by five plus twenty जो है उत्तर हो जाएगा। ठीक, चलिए अब हम आते हैं नेचुरल नंबर्स में। नेचुरल नंबर्स के बारे में हम पहले पढ़ चुके हैं, ये सारी फॉर्मूलाज हमने देखे थे कि फर्स्ट एन नेचुरल नंबर्स का सम जो है वो कहीं ना कहीं n into n plus one by two होता है। First n even natural numbers यानी एन सम प्राकृतिक संख्याओं का योगफल n into n plus one होता है। First n odd natural numbers का सम यानी प्रथम एन विषम प्राकृतिक संख्याओं का योगफल एन स्क्वायर होता है। ये सारी चीजें हम देख चुके हैं। और यही चीज मैंने अभी अभी सवाल में भी बताया था कि प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं का जो ऑड नंबर है उसका सम अगर एन स्क्वायर है तो क्यों है, वो मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले एक सवाल के जरिए बताया था। ठीक है, चलिए अब यहां से first n square of n natural numbers जो है, प्रथम एन प्राकृतिक संख्याओं के वर्गों का योगफल जो है वो n into n plus one into two n plus one divided by six होता है। और लास्ट बट जो है वो आपका है क्यूब्स का फॉर्मूला कि प्रथम एन नेचुरल नंबर के क्यूब्स का जो सम होता है वो कहीं ना कहीं n into n plus one by two का स्क्वायर होता है, जो कि इसका फॉर्मूला अगर आपको याद है, इसका बस स्क्वायर कर दीजिए, वही क्यूब्स का सम का फॉर्मूला होता है। देखिए ये सारी चीजें जो अभी तक मैंने आपको बताई, ये कहीं ना कहीं हम पहले नेचुरल नंबर्स में जब हम नंबर सिस्टम में पढ़ रहे थे तो इसके बारे में डिस्कशन हो चुका है। यहां पे अब हमें जो देखना है वो इन सम का वैल्यू नहीं, इनके Average का वैल्यू देखना है। क्या देखना है? तो यहां पर Average का वैल्यू देखना है, यानी कि जहां जहां आपको योग दिख रहा है इनका औसत हमें देखना है अब। ठीक है, इनके औसत की अभी बात करेंगे हम। तो ये योग नहीं है, अब ये योग नहीं है, ये योग नहीं है, ये योग नहीं है। हम क्या बात कर रहे हैं, ये सम नहीं, हम बात कर रहे हैं इनके औसत की बात, यानी कि यहां पर Average की बात कर रहे हैं। और Average क्या होता है, तो Average होता है sum divided by number of terms. मतलब इस फॉर्मूले में आपको कुछ एक्स्ट्रा नहीं याद रखना, डायरेक्टली यहां जहां जहां पे एन दिख रहा है इसको क्या करना है, एन से काट देना है। एन से काटोगे तो ये वाला एन इसको काट देगा, मतलब Average जो है वो क्या है, n plus one by two. आसान है, Average क्या है तो n plus one by two. इसमें एन काट दोगे तो इसका Average हो जाएगा एन प्लस वन, इसमें अगर एन काट दूंगा तो बन जाएगा एन, इसमें एन काट दूंगा तो बचेगा ये, इसमें एक एन काटोगे तो बाकी बचा हुआ बचेगा एन प्लस वन का स्क्वायर डिवाइडेड बाय चार, ठीक, क्योंकि एन से डिवाइड करने पर एक एन कट जाएगा, दूसरा एन बचा रहेगा। तो ये हो गए इनके Average, ठीक है। तो इस चीज को आप नोट करके रखिए कि सम का फॉर्मूला हमने पहले ही पढ़ा हुआ है, नेचुरल नंबर्स हमने नंबर सिस्टम में कवर करके रखा हुआ था। अब हम यहां पे जो डिस्कस कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं आपके Average की बात हो रही है। चलिए तो यहां से बताना है average of first, average of इसका वैल्यू हमें बताना है। तो देखिए 100 तक हम जा रहे हैं यहां पर, तो 100 तक जाने का मतलब है अगर इसका Average हमें चाहिए तो कहीं ना कहीं आप सम का फॉर्मूला याद करने की कोशिश करिए, n into n plus one by two का होल स्क्वायर होता था। लेकिन जब Average की बात हो रही है तो इसमें डिवाइडेड बाय एन करना होगा, ये स्क्वायर है एक्चुअली, मतलब फॉर्मूला ऐसा बन जाएगा n into n plus one का होल स्क्वायर डिवाइडेड बाय कहीं ना कहीं यहाँ पे 4 आ जाएगा। तो 100 बस डालना है अंदर ब्रैकेट में, बाकी चीजें कैलकुलेट हो जाएगी। तो मैं 100 डाल देता हूं, ये बन जाएगा 101 क्योंकि एन का वैल्यू 100 है, डिवाइडेड बाय यहाँ पे 4, ठीक। तो 4 से अगर मैं इसे काटूं तो ये 25 बनेगा, मतलब उत्तर वो सही होगा जिसमें लास्ट में 25 आए। तो दो ऑप्शन में आप फंस जाओगे, तो यहाँ पर 25 लिख लेते हैं। 101 का स्क्वायर बताइए क्या होता है, 101 में 1 जोड़ोगे 102 आएगा और आगे 1 का स्क्वायर, ठीक। तो कहीं ना कहीं जो वैल्यू है 10201 है। तो ये सारी टेक्निक्स, 101 का स्क्वायर क्या होता है ये निकालना हमने बेसिक कैलकुलेशन ट्रिक में देखा है, तो यहां मैं रिपीट नहीं करूंगा, सबसे पहला वीडियो वही था। अब देखिए यहां से 25 आ जाएगा, 25 दूनी 2 करने पे 50 होता है और यहां पे 25 आ जाएगा फिर से, तो two two five, sorry, two five five zero two five, मतलब ए जो है सवाल का सही, सही उत्तर है, ए ऑप्शन जो है ये बिल्कुल करेक्ट है। आशा करता हूं ये सवाल आपको समझ में आया होगा। यहां पे हमने क्या किया है, क्यूब्स का जो सम का फॉर्मूला है वो हमने देखा, डिवाइडेड बाय एन कर दिया, क्योंकि यहां हमें क्या करना है, औसत ज्ञात करना है, हमें Average नहीं ज्ञात करना था, तो Average जो है वो डिवाइडेड बाय 100 हो जाएगा। बस ये फॉर्मूले से आप इसको निकाल सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। दिया हुआ है ना, class of 60 students, 40% are girls, the average weight of the class is 59.2 and that of the average weight of the girls is 55 kg, then find the average weight of the boys. देखिए 60 विद्यार्थी हैं किसी कक्षा में, जिसमें से 40% लड़-, लड़कियां हैं। पूरे कक्षा का जो औसत वजन है वो कहीं ना कहीं 59.2 है, लड़कियों का औसत वजन जो है वो कहीं ना कहीं है 55, तो लड़कों का वजन कितना है बताना है। देखिए टोटल जो है यहां पर 60 विद्यार्थी हैं, 60 स्टूडेंट्स। इन 60 स्टूडेंट्स की मैं बात करूं तो इसमें से 40% जो है, 40% जो है कहीं ना कहीं गर्ल्स है, और इसमें से जो बाकी बचे हुए 60% होंगे वो बॉयज होंगे। अब देखिए यहां पर आप डायरेक्टली रेशियो में बात कर सकते हैं कि क्वांटिटी का जो रेशियो है वो कहीं ना कहीं यहां अगर 2 है तो यहां पर 3 है, इसका क्वांटिटी का रेशियो मैं ले लेता हूं, ठीक है। अब दिया हुआ है कि पूरे के पूरे क्लास का जो Average, Average है वो कितना है, पूरे क्लास का जो Average है, पूरे क्लास का Average 59.2 है, और साथ में दिया हुआ है और लड़कियों का औसत वजन जो है, यानी इन लड़कियों का जो औसत वजन है वो कितना है, तो 55 है, ठीक। अब आपको बताना है कि लड़कों का औसत वजन क्या होगा। तो देखिए बॉयज की जब बात हो रही है तो बॉयज का भी औसत वजन इतना ही होना था 59.2, क्योंकि अगर Average 59.2 है तो गर्ल्स का Average भी इतना ही होना चाहिए था, बॉयज का Average भी इतना ही होना चाहिए था। लेकिन क्योंकि यहां पर गर्ल्स का Average थोड़ा कम हो गया तो बॉयज का Average थोड़ा ज्यादा हो जाएगा। कितना ज्यादा हो जाएगा उसके बारे में थोड़ा डिस्कशन कर लेते हैं। एक्चुअली ये जब 55 हो रहा है तो 55 जो है आपके 59.2 से कितना कम है ये आपको देखना होगा। आपका जवाब होगा सर इसको अगर माइनस कर लें तो कहीं ना कहीं 4.2 कम है, लेकिन 4.2 एक वैल्यू पे कम नहीं है, ये दो वैल्यूज पे कम है, यानी टोटल इसमें जो कमी है वो कहीं ना कहीं टू इंटू फोर पॉइंट टू की है, मतलब 8.4 की कमी है। 8.4 की कमी यानी यहाँ 8.4 को जोड़ देना, 8.4 को जोड़ देना, क्योंकि देखिए 59.2 का Average का मतलब deviation के बारे में आप सोचने की कोशिश करिए कि पांच वैल्यूज है तो पांच वैल्यूज का मतलब यहां पर पांचों वैल्यूज यानी दो गर्ल्स और पांच तीन बॉयज, सबका Average वैल्यू 59.2, 59.2, 59.2, 59.2 और 59.2 ऐसा पांचों का होना चाहिए था। लेकिन क्योंकि यहां दो वैल्यूज ऐसा है जो कि 55 है और 59.2 से कम है, कितना कम है तो 4.2 कम है, तो ये दो वैल्यूज यानी कि मल्टीप्लाई करने पर 8.4 कम लेकर जाएंगे तो बॉयज को एक्स्ट्रा 8.4 कैरी करना पड़ेगा। इस जो यहां पर एक कमी की है उसको बॉयज को एक्स्ट्रा यहां पर कवर करना पड़ेगा, और क्योंकि बॉयज 3 है तो Average 59.2 है, तो इस Average में इस 8.4 को बांटोगे तो कहीं ना कहीं 3 से आपको इसे काटना पड़ेगा। तो अब देखिए Average कितना हो गया, एक लाइन का आंसर है, नॉर्मली कैलकुलेट करेंगे तो आपका बहुत ज्यादा टाइम जाएगा, इसमें 2.8 बस आपको जोड़ना है, 2.8, 0.8 जोड़ने पर कितना 60 हो गया, दो और जोड़ोगे तो 62 हो जाएगा Average. बताइए कितना समय लगेगा आपको ये सवाल को सॉल्व करने के लिए। ठीक है, ये बहुत आसान तरीका है कि आप इस तरीके से सॉल्व करें। दूसरा तरीका क्या हो सकता है कि आप यहां पर sum is equal to average into number से कैलकुलेट करें, लेकिन उसमें आपका टाइम बहुत जाएगा। मतलब कि देखिए हमें क्या दिया था कि पांच लोगों का Average इतना है तो फाइव इंटू फिफ्टी नाइन पॉइंट टू करोगे तो टोटल आपका वेट आ जाएगा। और यहां पर गर्ल्स का जो Average था वो 55 था, तो मैं इसमें 55 इंटू टू करूंगा तो कहीं ना कहीं गर्ल्स का टोटल वेट आ जाएगा। और जब टोटल वेट आ गया, गर्ल्स का वेट आ गया, डिफरेंस लोगे तो बॉयज का वेट आ जाएगा, और बॉयज का वेट आने के बाद डिवाइडेड बाय 3 करना है क्योंकि 3 बॉयज है 2 गर्ल्स है। ठीक है, तो इस तरीके से भी आप Average कैलकुलेट कर सकते हैं, सेम आंसर आएगा, बट ज्यादा आसान है कि आप deviation अप्रोच से सॉल्व करें, इससे फटाफट आंसर आ जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 40 स्टूडेंट्स है जिसमें से 45% गर्ल्स है and the remaining are boys. If the average of the girls is 54 and that of boys is 46, then what is the average of the whole class? विद्यार्थियों की कक्षा में 40 विद्यार्थियों की कक्षा में दिया हुआ है 45% जो है वो गर्ल्स है, ये गर्ल्स है, और साथ में दिया हुआ है जो बॉयज है वो कितने हैं, तो बॉयज बचे हुए रहेंगे 55%, क्योंकि अगर 45% गर्ल्स है तो बॉयज बाकी बचे हुए रहेंगे।
यदि लड़कियों द्वारा प्राप्त अंकों का जो औसत है वो दिया हुआ है आपको 54, और बॉयज जो ला रहे हैं मार्क्स, लड़के जो बॉय, बॉयज मार्क्स ला रहे हैं वो कहीं ना कहीं 46 है। तो आपको बताना है कि what is the average of the whole class. मतलब समझिए यहां पर कि अब deviation लगाएं तो कैसे लगाएं। आप बस यहां पे देखिए कि गर्ल्स और बॉयज का जो रेशियो है, क्वांटिटी में जो रेशियो है, क्वांटिटी की अगर रेशियो की बात करें तो 9 गर्ल्स के मुकाबले यहां पर 11 बॉयज है। कहीं ना कहीं अगर 45 और 55 का मैं Average, अ, रेशियो ले लूं तो यहां पर कहीं ना कहीं अगर 9 गर्ल्स थे क्लास में तो 11 बॉयज थे। इसको 40 की कोई आवश्यकता नहीं है क्योंकि जब Average निकालने की बात हो रही है तो रेशियो में जो चीजें हैं वो कट जाती हैं, ठीक है। तो आंसर सेम आता है क्योंकि पहले भी शुरुआती तौर पे अगर आप पूरा वैल्यू लोगे 40, बाद में जब Average कैलकुलेट करने जाओगे तो कहीं ना कहीं वो 40 फिर से कटेगा, ठीक। अब देखिए इसकी, इसकी इसलिए इसकी आवश्यकता नहीं है। तो मैंने बस देखा कि यहाँ गर्ल्स और बॉयज का जो रेशियो है, नंबर ऑफ क्वांटिटीज, वो है नाइन इज टू इलेवन का। अब आपको क्या करना है, अब आपको देखना है कि यहाँ पे गर्ल्स जो है वो 54 है, बॉयज है 46। तो गर्ल्स का Average मार्क्स जो है वो 54 है, बॉयज का Average मार्क्स जो है वो कहीं ना कहीं 46 है। तो अब देखिए मैं यहां पर Average कैलकुलेट करता हूं। कैसे Average कैलकुलेट करना है, स्टार्टिंग में मैंने आपको deviation लगा के बताया था कि Average कैसे कैलकुलेट होता है। जब बहुत सारे Average दिख रहे थे जिसमें 45 से 80 के बीच में वैल्यूज थे, तो मैंने क्या किया था, मैंने 60 ले लिया था जो कि बीच का एक वैल्यू है। या आप उस टर्म्स में से कोई एक वैल्यू ले लेंगे तो ज्यादा आसान रहता है। जैसे कि मैं मान लेता हूं कि 11 बॉयज में, 11 बॉयज में सबका Average 46 है, मतलब 46, 46, 46 इस तरीके से 11 बार आ चुके हैं। तो मान लेते हैं कि Average कितना है, 46 है। पूरे क्लास का Average मैंने मान लिया है, ये एज्यूम्ड मीन है कि मान लेते हैं कि पूरे क्लास का Average 46 है। लेकिन एक्चुअली अगर आप देखोगे तो यहां पर 9 लड़कियां ऐसी हैं जिनका जो Average है, टोटल Average हमने जो माना उससे 8 Average ज्यादा है। तो deviation लगेगा कि नहीं, 8 का, 8 का deviation लगेगा। यहां तो deviation 0 होगा क्योंकि 46 और 46 का डिफरेंस 0 है, तो 11 वैल्यूज में डिफरेंस 0 आएगा। लेकिन 9 वैल्यूज ऐसे होंगे जिसमें deviation 8 का लगेगा, तो 9 मल्टीप्लाइड बाय 8 इतने का deviation आएगा। लेकिन ये जो Average है ये टोटल पूरे के पूरे क्लास का Average है, पूरे के पूरे क्लास का यानी 9 प्लस 11 20 लोगों का Average. तो इसे हमें 20 से एक बार काटना भी होगा, इतना सिंपल सा चीज, ठीक। चलिए अब इसका Average बताइए कितना होगा। यहां से deviation हमने लगा दिया, ये बन जाएगा 4, ये बन जाएगा 10, तो यहां से आ जाएगा 46 प्लस ये 36 बाय 10 मतलब कि 3.6 आ गया, मतलब 49.6 जो इसका Average आएगा। देखिए सवाल कैलकुलेटिव नहीं होता, इस तरीके से अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो आपको पेन बस इतना ही चलाना है, ये सब मैंने एक्सप्लेनेशन के लिए लिखा, आपको बस इतना सा ही पेन चलाना है, समझना है कि यहाँ पे चल क्या रहा है। deviation बस एक बार समझते चलिए कि मैंने माना कि पूरा Average मान लेते हैं 46 है, जरूरी नहीं आप 46 माने, आप 54 मान के कर सकते हैं। 54 करेंगे तो बस यहाँ पे माइनस हो जाएगा, बाकी चीजें सेम रहेगी, ठीक, बाकी चीजें सेम नहीं। यहाँ पर बस माइनस के साथ साथ आपको ये समझना होगा कि ये वैल्यू 9 कम है तो 11 में कम है, तो 9 मल्टीप्लाइड बाय यहाँ पर 11 होगा, नहीं कि 8। और दूसरा वैल्यू कहीं ना कहीं यहाँ पर 8 ज्यादा था, कितने वैल्यूज में, 9 वैल्यूज में, तो यहाँ 8 इंटू नौ हो रहा है, लेकिन यहाँ पर 8 इंटू ग्यारह होगा ना कि 9। इस तरीके से आपको ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर 46 अगर Average एज्यूम हो रहा है तो कहीं ना कहीं प्लस हो रहा है deviation बाकी वैल्यूज में 8, जो कि 9 वैल्यूज में है, तो 8 इंटू नाइन ये नेट deviation हुआ। डिवाइडेड बाय हमको ये बांटना है 20 लोगों में, तो 20 लोगों को सबको बराबर बराबर बांटना होगा, जिससे आपका Average 49.6 आ जाएगा। चलिए 40 marks, 40 students were found to have an average of 68. If two of the students were incorrectly entered as 48 and 64 instead of 84 and 46, then find what is the correct average. तो देखिए अब सवाल समझते हैं यहाँ पे हो क्या रहा है। 40 स्टूडेंट्स है, 40 स्टूडेंट्स है, इन 40 स्टूडेंट्स का जो एक्चुअल Average था वो निकला कितना, तो 68 निकला, ठीक। इसमें एक गलती हो गई कि यहां पर दो नंबर जो सही नंबर थे उनके जगह पे क्या किया गया, तो गलत नंबर लिखे गए। दो नंबर जो सही नंबर्स थे उन सही नंबर्स के जगह पे गलत नंबर्स लिखे गए। तो सबसे पहले आप आइडेंटिफाई ये करिए कि सही नंबर कौन सा है और गलत नंबर कौन सा है, ठीक है। यहां पे दिया हुआ है कि 40 का 68 था, दो विद्यार्थियों के अंक 84 और 46 के स्थान पर गलती से क्रमशः 48 और 64 आ गया। मतलब 84 और 64 46 जो है इसके स्थान पर गलत नंबर ये है, मतलब गलत नंबर जो है वो है 48 और 64। किसके स्थान पे आए थे, तो किसके स्थान पे आए थे, तो आए थे 84 के स्थान पे और 46 के स्थान पे। तो ये दोनों सही नंबर है, 48 के स्थान पे 84 आ गया था और साथ में 64 के स्थान पे 46 हमने लिखा हुआ था। अब देखिए मैं यहाँ पे बहुत सारी चीजें जो है पहले हमने पढ़ा के रखा हुआ है उसका यूज यहाँ पे होगा। आप देख रहे हैं कि इन दोनों का डिफरेंस निकालना होगा, इन दोनों का डिफरेंस निकालना होगा। अगर सही वाला बड़ा है तो प्लस लिखेंगे, गलत वाला बड़ा है तो माइनस लिखेंगे। अब क्योंकि इन दोनों में डिफरेंस जो है, इन दोनों संख्याओं में डिफरेंस जो है 4 का है और यहां पर संख्या अल्टी पल्टी हो जा रही है, तो इसका जो डिफरेंस हो जाएगा वो फोर इंटू फोर इंटू, क्योंकि डिफरेंस 4 था, फोर इंटू नाइन होगा, मतलब यहां पे कहीं ना कहीं 36 का डिफरेंस आएगा। अब इन दोनों संख्याओं में 2 का डिफरेंस है और संख्याएं जो अल्टी पल्टी हो जा रही है तो इसका जो डिफरेंस होता है वो होता है दो इंटू नाइन का। और क्योंकि ये रॉन्ग वाला बड़ा है तो इसको माइनस करना पड़ेगा, क्योंकि आप गलत नंबर को बाहर करेंगे, सही नंबर को प्लस करेंगे।
तो इस Average में से जो सम निकलेगा उसमें एक्चुअली जब सही औसत निकालने की बात हो रही है, सही औसत, तो गलत वाले नंबर को क्या करना है, इस संख्याओं से बाहर हटाना है, सही वाले को अंदर लाना है। तो हमेशा ये चीजें माइनस होती है, 48 और 64 वाला वैल्यू माइनस होगा, इन दोनों का डिफरेंस 36 आ रहा है, इन दोनों का डिफरेंस 18 आ रहा है। मतलब कि कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो क्या हुआ, यहां पर वैल्यूज जो है वो 36 माइनस 18, मतलब कि टोटल 2 इंटू नाइन हो रहा है, जो कि है 18 का डिफरेंस। मैं इसमें से 9 कॉमन निकाल सकता हूं, तो यहां प्लस का 4, यहां माइनस का 2 है, यानी नेट 2 होगा मल्टीप्लाइड बाय 9 यानी 18। और क्योंकि ये ज्यादा बड़ा वैल्यू है तो टोटल ओवरऑल प्लस होगा। मतलब इस Average में मुझे क्या करना है, तो 18 जोड़ना है। ये 18 सम में डिफरेंस आ रहा है, सम में, जो कि पूरे के पूरे सभी विद्यार्थियों में ये बटेगा 40 में, तो इसलिए डिवाइडेड बाय 40 होगा। तो नेट deviation इस केस में फोर्टी, अ, अट्ठारह का आ रहा है, जो कि 40 वैल्यूज में बटेगा। चलिए, तो 68 प्लस यहां पे 0.4, ठीक है, 5 आ रहा है, मतलब कहीं ना कहीं जो वैल्यूज है वो 68.45 होगा। करेक्ट Average जो है 68.45 आ जाएगा, ठीक है। तो ए जो है सवाल का सही उत्तर है। अगर आपको समझ में नहीं आया तो मैं यहाँ पे फॉर्मूला भी लिखा देता हूं आपको कि इसका फॉर्मूला क्या है। ये जो बात मैं यहाँ पे कह रहा हूं ये ये है कि दो टू डिजिट नंबर जो है इसके अगर अंकों को रिवर्स करके हम जब डिफरेंस लेते हैं तो वो होता है 9 multiplied by difference of digits, 9 multiplied by difference of digits. तो इन दोनों में जो डिफरेंस है कहीं ना कहीं 4 का है, इन दोनों में 4 और 6 में जो डिफरेंस है कहीं ना कहीं 2 का है। आप सब अगर सारे वीडियो सीक्वेंस में पढ़ते जा रहे हैं तो ये सारी चीजें मैंने नंबर सिस्टम में पढ़ाया है कि जब दो अंकों की संख्या को रिवर्स कर देते हैं और उसका डिफरेंस लेते हैं, दोनों डिफरेंस, इन दोनों वैल्यूज का डिफरेंस लेंगे यानी 48 और 84 का, तो डिफरेंस होता है 9 गुने डिफरेंस ऑफ डिजिट्स। तो 9 मल्टीप्लाइड बाय 4 और 8 का डिफरेंस कितना है, 4 का, तो इसलिए 4 इंटू 9 होगा। 64 और 46 का डिफरेंस चाहिए तो 9 मल्टीप्लाइड बाय 4 और 6 में जो डिफरेंस है 18, ये डिफरेंस आएगा। और क्योंकि यहां पर बड़ा संख्या जो है वो सही वाली संख्या थी इसलिए प्लस, क्योंकि यहां बड़ी संख्या जो है वो गलत वाली संख्या थी इसलिए माइनस। तो ओवरऑल जो deviation आया वो 18 का आया और वो प्लस में है, इसलिए Average में मैंने प्लस किया, लेकिन ये Average है तो हम सम में वैल्यूज को नहीं छोड़ सकते, इसलिए 40 जिसमें बट रहा है उससे डिवाइड करना होता है। ओवरऑल अगर आप फॉर्मूला ही लिखना चाहते हैं तो फॉर्मूला ये है, आप इससे सॉल्व कर सकते हैं इसको, करेक्ट Average, ठीक है, करेक्ट Average इस, इस तरह के प्रॉब्लम में करेक्ट Average का जो फॉर्मूला होता है वो होता है रॉन्ग Average, ठीक है, रॉन्ग Average प्लस क्या करना होगा यहां पे, correct numbers minus wrong numbers divided by total numbers.
ठीक है, मतलब देखिए यहाँ पे हो क्या रहा है कि करेक्ट Average निकालने का फॉर्मूला है कि गलत Average आप ले लीजिए, प्लस करेंगे जितने भी सही नंबर से उसको जोड़ेंगे और जितने गलत नंबर से उसको घटाएंगे, क्योंकि उसको भगाना है गलत वाले को, सही वाले को अंदर लाना है। ये हो गया। डिवाइडेड बाय जितनी संख्याएं हैं उन सं-, सभी संख्याओं में ये जो सम में डिफरेंस आया वो जुड़ेगा, इसलिए यहां पर डिवाइडेड बाय टोटल नंबर्स। आप ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं, आपका उत्तर यही आएगा 68.45। ठीक, यहां से जो है थोड़ा सा ये स्टैंडर्ड पैटर्न ऑफ क्वेश्चन है जो बार बार SSC पूछ रहा है, और हर शिफ्ट में, यानी कि अगर 12 से 10 शिफ्ट में अगर एग्जाम हुआ तो 4 से 5 शिफ्ट में इस पैटर्न का सवाल आपको देखने को मिल सकता है। बहुत इंपॉर्टेंट है, आइए समझते हैं। The average of first 12 number is 42, the average of last 5 numbers is, average of 12 numbers is 42, the average of last 5 is 40 and that of first 4 is 44. The sixth number is 6 less than five, fifth number and 5 less than the seventh number, then find the average of the fifth and the seventh number. ठीक है, समझते हैं, लिखिए, सवाल को समझने की कोशिश करते हैं, यहां से हिंदी में भी पढ़ लेते हैं एक बार। 12 संख्याओं का औसत अगर पैंतालीस, अ, बयालीस है, अंतिम 5 संख्याओं का औसत 40 है, पहली 4 संख्याओं का जो औसत है वो 44 है, छठी संख्या पांचवी संख्या से 6 कम है और सातवीं संख्या से 5 कम है, और पांचवी और सातवीं संख्या का औसत क्या होगा ये हमें ज्ञात करना है। तो इस तरीके के सवाल को आप नॉर्मली सॉल्व करें तो काफी कैलकुलेटिव बनता है, लेकिन अगर आप deviation जानते हैं, deviation अप्लाई करना जानते हैं, तो इस तरीके का सवाल बहुत सिंपल हो जाता है, क्योंकि हमें दिया है कि 12 नंबर्स जो है, 12 नंबर्स का औसत जो है वो कितना है, तो 42 है। इसमें दिया है पहला स्टेटमेंट कि लास्ट 5 जो नंबर्स है इसका Average जो है वो कहीं ना कहीं 40 है, और that of first 4 numbers जो है, यानी पहले 4 जो नंबर, नंबर्स है उसका Average दिया हुआ है 44, और लास्ट 5 नंबर्स जो है उसका Average आपको कहीं ना कहीं दिया हुआ है 40, 40। ठीक है, तो अंतिम 4 संख्याओं का औसत दिया हुआ है, पहली 4 संख्या का आपको औसत दिया हुआ है। आपको क-, क्या कहना है, आपको निकालना है अब कुछ वैल्यूज यहां से जो बच गई हैं। अब क्या क्या बच गई, देखिए पहले की 4 संख्या अगर है और आखिरी की 5 संख्या है, तो इसके बाद पांचवी संख्या एक रहेगी, फिफ्थ नंबर, सिक्स्थ नंबर एक रहेगा और सेवेंथ नंबर एक रहेगा। तो 3 नंबर्स यहां पे छूट गए। इन 3 नंबर्स के बारे में इंफॉर्मेशन ये दिया है, सिक्स्थ नंबर से 6 less than the fifth and fifth 5 less than the seventh. तो अगर मैं सिक्स्थ नंबर को एक्स ले लेता हूं, ये पांचवीं नंबर से 6 कम था, यानी पांचवीं नंबर जो है वो कहीं ना कहीं एक्स प्लस 6 हो जाएगा, और सातवीं नंबर से 5 ज्यादा था, 5 कम था, यानी कि सातवीं नंबर जो है वो एक्स प्लस 5 हो जाएगा। क्लियर? और हमें क्या निकालना है, हमें निकालना है पांचवी, छठ, अ, सॉरी, पांचवी और सातवीं का औसत। तो पांचवी संख्या क्या है, एक्स प्लस 5, और सातवीं संख्या क्या है तो x प्लस सात है, मतलब सॉरी x प्लस छह और x प्लस पांच है ना, x प्लस छह और x प्लस, ये x प्लस सिक्स है और ये x प्लस फाइव। तो जो Average होगा इन दोनों का कहीं ना कहीं x प्लस फाइव पॉइंट फाइव होगा, क्योंकि अगर मैं x को Average मान लूं तो एक पांच ज्यादा है दूसरा छह ज्यादा है, डिवाइड बाय टू करोगे तो फाइव पॉइंट फाइव आएगा। तो पांचवी संख्या जो है x प्लस फाइव थी, x प्लस सिक्स थी और छठी सातवीं संख्या जो है कहीं ना कहीं x प्लस पांच है। तो दोनों का जो Average होगा वो कहीं ना कहीं x प्लस फाइव पॉइंट फाइव होगा। मतलब मेरा काम यह है कि अल्टीमेटली मैं क्या निकालूं तो x प्लस फाइव पॉइंट फाइव निकालूं, ठीक है, यही है। चलिए अब सॉल्व करते हैं। तीन नंबर जो छूट गए ये है, ये तीन नंबर्स, इन तीन नंबर्स के सम की मैं बात कर रहा हूं, इन तीन नंबर्स के सम की मैं बात कर रहा हूं। तो सम है x plus five plus x plus x plus five, मतलब थ्री एक्स प्लस ग्यारह। जो x के टर्म्स में हमने वैल्यू लिया, इन तीनों का सम कितना है तो x plus three x plus ग्यारह है। अब deviation को याद करने की कोशिश करिए, मैंने यहां पर तीनों का वैल्यूज x के टर्म्स में जब निकाला तो सम आया x प्लस छह, x और x प्लस पांच। deviation को याद करने की कोशिश करेंगे तो मैंने ये कहा था कि सारे वैल्यूज को हम क्या कर सकते हैं, इसका Average भी 42, ये भी 42 बन जाएगा, ये भी 42 बन जाएगा, ये भी 42 बन जाएगा और इसका Average भी 42 बन जाएगा। इस Average का 42 अगर दिया हुआ है तो इसका मतलब यही होता है कि सारे के सारे वैल्यूज, जितने भी वैल्यूज दिए वो सारे के सारे 42, लेकिन ऐसा हो नहीं रहा है। हो क्या रहा है उसके बारे में डिस्कशन करेंगे। मतलब कि इस हिसाब से पहला, दूसरा, तीसरा नंबर तीनों के तीनों 42 प्लस 42 प्लस 42 है, मतलब कहीं ना कहीं 126 है, 126, ठीक। लेकिन आप देखेंगे कि पहले के चार नंबर्स में ये इस 42 से प्लस टू लेकर चले गए, मतलब एक्स्ट्रा दो लेकर गए चार वैल्यूज, तो चार इंटू दो यानी आठ एक्स्ट्रा लेकर गए, तो यहां पर कहीं ना कहीं माइनस का आठ इन लोग को सफर करना पड़ेगा इसका। इसकी अगर बात करते हैं तो ये माइनस दो लेकर गया और माइनस दो पांच वैल्यूज में, यानी कि टोटल माइनस का दस लेकर गए आखिरी के पांच वैल्यूज, तो यहां पर एक्स्ट्रा प्लस दस लेकर जाना पड़ेगा क्योंकि बीच के छूटे हुए वैल्यूज। मतलब अल्टीमेटली देखें तो क्या हुआ, माइनस का आठ और प्लस का दस यानी प्लस का दो हो रहा है, वन ट्वेंटी एट। इस ग्यारह को दूसरी तरफ ले जाएंगे तो माइनस हो जाएगा, मतलब थ्री एक्स का जो वैल्यू है वो कहीं ना कहीं आ रहा है एक सौ उन्नीस, सॉरी एक सौ सत्रह का, मतलब x जो है वो कितना हो गया, थर्टी नाइन हो गया। अगर x थर्टी नाइन है तो हमें निकालना था x प्लस फाइव पॉइंट फाइव, क्योंकि पांचवी संख्या जो है कहीं ना कहीं बन जाएगा x प्लस छह और छठी संख्या जो है, सातवीं संख्या जो है कहीं ना कहीं x प्लस पांच, तो Average यही होगा, मतलब इसका Average जो है वो कहीं ना कहीं फोर्टी फोर पॉइंट फाइव आएगा। बी जो है यानी कि पांचवी संख्या और छठी संख्या का, सातवीं संख्या का जो Average है वो फोर्टी फोर पॉइंट फाइव आएगा, क्योंकि x आ गया ना, x आ गया तो आप पांचवी संख्या निकाल सकते हो x प्लस छह, सातवीं संख्या भी निकाल सकते हो x प्लस पांच। अब इससे जब पांचवी और सातवीं संख्या आ गई तो निकल के आ जाएगा पूरा का पूरा Average. देखिए इस अप्रोच से अगर आप सॉल्व करेंगे तो कैलकुलेशन कम रहेगा। अगर आप ये फॉर्मूला यूज करेंगे सम बराबर होता है Average मल्टीप्लाइड बाय नंबर, इससे भी फॉर्मूले से आ जाएगा क्योंकि आपके पास बारह वैल्यूज का सम है।
आपके पास पहले के चार वैल्यूज का सम है और लास्ट के पांच वैल्यूज का सम है, तो जब आप बारह वैल्यूज के सम में से पहले के चार और आखिरी के पांच का डिफरेंस ले लेंगे तो जो बीच की संख्या बचेंगी, जो वैल्यू आएगा वो फिफ्थ और सिक्स्थ और सेवेंथ वैल्यूज होंगे, जिसको आप थ्री एक्स प्लस इलेवन से इक्वेट कर सकते हैं। उस केस में भी वैल्यू एक सौ अट्ठाईस ही आएगा और आप देख सकते हैं कि उसके बाद जो सॉल्व करना है वो सेम रहेगा। ठीक है, चलिए अगला सवाल है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The average of thirteen numbers is eighty, average of first five numbers is seventy four. तो तेरह नंबर्स जो है इसका Average कहीं ना कहीं क्या है, तो अस्सी है। इसमें से बोला कि पहले के पांच नंबर जो है, फर्स्ट फाइव नंबर्स का Average जो था वो सेवेंटी फोर पॉइंट फाइव था। नेक्स्ट फाइव यानी कि इसके बाद के नेक्स्ट फाइव की नंबर्स की बात हो रही है, तो ये हो गया एटी टू पॉइंट फाइव का। और साथ में बोला गया कि यहां से अब पहले पांच और दूसरे पांच हो गए, तो अब क्या बचेगा, ग्यारहवां नंबर बचेगा, बारहवां नंबर बचेगा, eleventh, twelfth and thirteenth number बचेगा। तो ये तीन नंबर के बारे में क्या कह रहा है इसके बारे में थोड़ा डिस्कशन करते हैं। Eleventh number is six more than twelfth number and twelfth number is six less than the thirteenth number. तो ग्यारहवां नंबर छह ज्यादा है इससे, मतलब अगर मैं इसे x लूं तो ग्यारहवां नंबर x प्लस छह होगा, और साथ में दिया हुआ है कि बारहवीं नंबर तेरहवीं नंबर से छह कम है, मतलब ये वाली नंबर इससे छह ज्यादा हो जाएगी, x प्लस छह हो जाएगी। ठीक, अब Average निकालना था हमें ग्यारहवीं संख्या और तेरहवीं संख्या की, तो ग्यारहवीं संख्या क्या है तो x प्लस छह, तेरहवीं संख्या क्या है तो तेरहवीं संख्या भी x प्लस छह ही है। तो इन दोनों का जब Average निकालोगे तो कहीं ना कहीं जो वैल्यू आएगा, ठीक है, वो x प्लस छह ही होगा। मतलब हमें जो वैल्यू निकालना है वो x प्लस सिक्स का वैल्यू निकालना है। ठीक, तो अब deviation लगाने की कोशिश करते हैं। deviation लगाने का मतलब आप क्या करेंगे, सम निकालेंगे, किसका किसका, तो ग्यारह, बारह और तेरह नंबर्स का सम निकाल लेते हैं। ग्यारह नंबर, बारह नंबर और तेरह नंबर को सम निकालोगे तो थ्री एक्स प्लस ट्वेल्व आएगा कहीं ना कहीं इसके वैल्यू से, क्योंकि एक्स प्लस छह एक्स है, एक्स प्लस छह। deviation कैसे लगाना है तो ये सारी बातें हमने डिस्कशन कर लिया। एक बार और मैं बता देता हूं कि deviation का मतलब अगर ये Average अस्सी है तो इसका भी अस्सी होना है, इसका भी अस्सी होना है, ये वैल्यू भी एट्टी, ये वैल्यू भी एट्टी, ये वैल्यू भी एट्टी होना है। मतलब कि ये तीनों वैल्यूज का सम जो है वो कहीं ना कहीं दो सौ चालीस होना चाहिए। लेकिन ऐसा नहीं हो रहा है। क्यों नहीं हो रहा है? क्योंकि पहले के पांच वैल्यूज ने कुछ कम लेगा और अगले पांच वैल्यू में थोड़ा ज्यादा लेगा। तो पहले के पांच वैल्यू कितना कम लेगा, आप कहोगे फाइव पॉइंट फाइव कम लेगा। तो अगर यहाँ पे ये फाइव पॉइंट फाइव कम ले गया, ये टू पॉइंट फाइव ज्यादा ले गया, तो यहाँ पर इसका ऑपोजिट होगा, क्योंकि अगर ये फाइव पॉइंट फाइव कम ले जा रहा है तो यहाँ पे फाइव पॉइंट फाइव ज्यादा ले जाएगा, मल्टीप्लाइड बाय पांच करना पड़ेगा क्योंकि ये एक वैल्यू नहीं पांच वैल्यूज है। और ये ढाई है तो यहाँ पर ढाई माइनस होगा टू पॉइंट फाइव मल्टीप्लाइड बाय फाइव। तो यहाँ पर दो दो बार फाइव मल्टीप्लाई करके लिखने से बढ़िया ये है कि हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं, हम यहाँ पर इसको फाइव को कॉमन निकाल के एक बार लिख सकते हैं कि वैल्यू इस फाइव को हम कॉमन निकाल लेते हैं यहाँ से और डायरेक्टली टू पॉइंट फाइव से माइनस करने के बाद फाइव को इकट्ठा मल्टीप्लाई कर लेते हैं ऐसा। तो ये हो जाएगा आपका टू फोर्टी प्लस का तीन इंटू पांच होगा ये, मतलब कि पंद्रह हो गया। तो एक्चुअली जो वैल्यू है थ्री एक्स प्लस बारह, इस बारह को उधर भेजोगे तो पंद्रह से कटेगा तो तीन बचेगा यहाँ पे, मतलब थ्री एक्स का वैल्यू है टू फोर्टी थ्री। तो x का वैल्यू कितना हो जाएगा, x का वैल्यू डायरेक्टली आप लिख सकते हैं कि एटी वन है, x का वैल्यू एटी वन है तो Average हमको जो निकालना था वो तेरहवां वैल्यू और ग्यारहवें वैल्यू का निकालना था, जो कि दोनों के दोनों x plus छह, ये भी x plus छह, मतलब Average जो होगा कहीं ना कहीं एटी वन प्लस सिक्स यानी कि एटी सेवन उत्तर हो जाएगा। सी इस सवाल का सही उत्तर है। क्लियर। दूसरा तरीका यही है कि आप सबका सम निकालते चले जाएं, तेरह का सम आ जाएगा क्योंकि तेरह का आपके पास नंबर भी है और साथ में साथ तेरह का आपके पास यहां पर Average भी है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे सम आ जाएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो इसका सम आ जाएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे इसका सम आ जाएगा। अब पहला वाले सम में से दूसरे और तीसरे का सम घटा दो तो इन तीनों का सम ही बचेगा, क्योंकि पहले वाले सम में तेरह के तेरह नंबर है और दूसरे और तीसरे वाले सम में पहले के पांच और अगले के पांच नंबर है, मतलब बचा हुआ जो वैल्यू बचेगा वो ग्यारहवां, बारहवां और तेरह नंबर का सम बचेगा, जो कि कहीं ना कहीं यही आएगा टू फोर्टी प्लस पंद्रह यानी कि टू फिफ्टी फाइव आएगा। ठीक, उसके बाद आप ये थ्री एक्स प्लस ट्वेल्व से इक्वेट करके वैसे भी सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन उसकी कोई आवश्यकता नहीं है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके स्क्रीन के ऊपर, यहां दिया हुआ है the average of eleven results is fifty. तो ग्यारह रिजल्ट्स का Average आपको दिया हुआ है पचास है, ग्यारह रिजल्ट्स का Average दिया हुआ है पचास है। Average ऑफ फर्स्ट सिक्स, पहले जो छह नंबर है इसका Average कहीं ना कहीं फोर्टी नाइन है और लास्ट के जो छह नंबर है यहां पे इसका Average जो है कहीं ना कहीं फिफ्टी टू है। तो आपको निकालना है सिक्स्थ नंबर क्या है। तो देखिए यहां से ना थोड़ा सा अब यहां पर ओवरलैपिंग हो रहा है, ये जो केस है किसका है, ओवरलैपिंग केस है। ये पिछला वाला जो केस था इसमें क्या हो रहा था कि कुछ वैल्यूज छूट जा रहे थे, यहां पर वैल्यू छूट जा रहे थे, तो इसमें से पहले वाले वैल्यू में से हम बाकी दोनों को माइनस कर रहे थे, लेकिन यहां पर क्या है कि अब ये जो वैल्यू आएगा इसमें से इसको माइनस करना पड़ेगा। तो अब जब Average सिक्स नंबर की बात हो रही है तो सिक्स नंबर जो है वो भी अगर पचास होना चाहिए था, लेकिन पचास होगा नहीं, क्योंकि ये जो है पहला वाला ये माइनस वन लेकर जा रहा है छह वैल्यूज में, तो इसका माइनस सिक्स होगा, और ये जो वैल्यू है यहां पर दो एक्स्ट्रा लेकर जा रहा है तो यहां पर छह वैल्यूज है, इसलिए यहां पर प्लस का बारह होगा, तो टोटल फिफ्टी सिक्स इसका उत्तर हो जाएगा। एक चीज आपको ध्यान ये रखना है कि पिछले वाले वैल्यूज में जब यहां पर कोई वैल्यू कम लेकर जा रहा था तो हम यहां पर उसको एक्स्ट्रा जोड़ रहे थे, यानी साइन ऑपोजिट करके लिख रहे थे। यहां पर अगर कोई वैल्यू कम लेकर जा, ज्यादा लेकर जा रहा है तो उसको यानी ढाई ज्यादा लेकर गया तो यहां पे माइनस का ढाई करना पड़ रहा था। लेकिन इस केस में ऐसा है कि अगर ये वैल्यू वन माइनस लेकर गया तो यहां पर आपको सिक्स्थ वैल्यू माइनस का वन ही होगा, और अगर यहां पर कोई वैल्यू दो ज्यादा लेकर जा रहा है तो यहां पर वैल्यू प्लस का टू रहेगा। इस तरीके से इसको ध्यान रखना है। ऐसा इसलिए हो रहा है, क्यों हो रहा है वो भी मैं आपको बता देता हूं। उत्तर तो फिफ्टी सिक्स है, आप समझ ही चुके हैं। ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि देखिए one two three four five six seven eight nine ten और इलेवन, जब पहले इलेवन नंबर्स की बात हुई तो ये सारे नंबर्स का Average जो वो कहीं ना कहीं फिफ्टी दिया हुआ था। तो आप यहां पर इलेवन इंटू फिफ्टी लिखकर लिख सकते हैं कि टोटल वैल्यू क्या है पांच सौ पचास।
जब फर्स्ट फाइव नंबर्स की बात हो रही है तो यहां से लेकर यहां तक गया, तो सिक्स इंटू कितना हुआ तो वो फोर्टी नाइन हुआ, जो कि कितना आया तो टू नाइनटी फोर आया। जब लास्ट वैल्यूज की बात हो रही है यानी पीछे से हम आ रहे हैं छह नंबर, तो एक दो तीन चार पांच और ये छह नंबर, इन सिक्स नंबर्स की जब बात हो रही है तो Average 52 है, मतलब कितना हुआ तो 312 हुआ। अब आप खुद ही बताइए कि यहां पर जब डबल काउंटिंग हो गया तो अब आप इस वैल्यूज में से इसको माइनस करेंगे तभी तो आंसर आएगा, क्योंकि पहले वाले छह को और आखिरी वाले छह को जोड़ने पर 11 के 11 नंबर एक बार काउंट तो हुए, लेकिन सिक्स्थ नंबर दो बार काउंट हो गया, इसलिए जब 11 नंबर के Average का सम निकालकर जब माइनस करोगे तो क्या बचेगा, सिक्स्थ नंबर। ऐसे केस में जो deviation हो रहा है वो एज it is यहां सिक्स्थ वाले वैल्यू को कैलकुलेट करने के लिए अगर प्लस का deviation है तो प्लस करना, माइनस का deviation है तो माइनस करना। लेकिन जब ऐसा केस है पिछले वाले केसेस में जहां पर ओवरऑल वैल्यू अस्सी था, यहां पे कुछ माइनस हुआ और यहां पे कुछ प्लस हुआ, और बात हम रिमेनिंग वाले का कर रहे हैं जो कि काउंट ही नहीं हुआ, डबल काउंट नहीं हुआ, सिंगल काउंट भी नहीं हुआ, ऐसे केस में जो वैल्यू कम हो रहा है उस वाले केस में प्लस करना होता है इन तीन वैल्यूज के लिए, और जो वैल्यू बढ़ रहा है उसके लिए आपको माइनस करना होता है। ठीक, चलिए आशा करता हूं ये समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। The average of certain numbers of students in class is 68.5। Four new students having the weight of 72.2, 70.8 kg, 70.3 kg and 66.7 kg joined the class and the overall average of the students increased by 300 grams. Find the number of students in the class initially. देखिए यहां दिया हुआ एक कक्षा में विद्यार्थियों का औसत भार जो था वो कहीं ना कहीं 68.5 था। यदि इसमें 72.2 kg, 70.8 kg, 70.3, 66.7 kg भार वाले चार नए विद्यार्थी आ जाते हैं तो कक्षा में दाखिला लेने लेते हैं तो क्या होता है कि विद्यार्थियों का जो औसत भार है वो कहीं ना कहीं 300 ग्राम से बढ़ जाता है। तब ज्ञात करें कि शुरुआत में कितने विद्यार्थी थे। देखिए इस सवाल को भी आप पूरा कैलकुलेट कर सकते हैं, लेकिन मैं यहां पर आपको deviation समझाने की कोशिश करता हूं। पहले Average कितना था तो 68.5। एक व्यक्ति आया 72.2 केजी वाला, एक व्यक्ति आया 72.2 केजी वाला, एक व्यक्ति आया 70.8 केजी वाला, एक आया 70.3 केजी और एक आया 66.7 केजी वाला। ये एक्स्ट्रा स्टूडेंट्स चार जुड़ गए। आप देखिए कि इसमें deviation क्या हो रहा है। पहले वाले के deviation की अगर मैं बात करूं यहां से तो ये एक्स्ट्रा लेकर आ रहा है। अगर ये 0.5 होता तो 4 केजी बढ़ता, लेकिन 3 कम है तो 3.7 केजी एक्स्ट्रा लेकर आ रहा है। ठीक, इसकी बात करूं तो 2 केजी और 3 केजी हो रहा है, मतलब 2.7 केजी एक्स्ट्रा लेकर आ रहा है, 2.3 केजी सॉरी 2.3 केजी एक्स्ट्रा लेकर आ रहा है। तो तीसरे वाले बच्चे की बात करें 70.3 है, 70.3 की अगर मैं बात करूं तो अगर यहां पर आपका जो वैल्यू है वो कहीं ना कहीं अगर 70.3 के जगह अगर 70.5 होता तो पूरा का पूरा 2 बढ़ता, लेकिन 2 कम है, यानी यहाँ पे कहीं ना कहीं जो वैल्यू बढ़ रहा है वो 1.8 बढ़ रहा है।
अगला वैल्यू कम है तो कितना कम है? अगर देखिए यहाँ 68.5 है, ये 66.5 होता तो कहीं ना कहीं 2 केजी कम होता, लेकिन 60.5 से 66.5 से 0.2 ज्यादा है, मतलब यहाँ 1.8 कम होगा। अब हम क्या करेंगे, इस deviation को कैलकुलेट कर लेते हैं। यहाँ 1.8 और 1.8 कट गया, इन दोनों को कैलकुलेट करोगे तो प्लस सिक्स के जी बढ़ रहा है। ये सिक्स के जी जो है पूरे के पूरे लोगों में जब बढ़ जाएगा, पूरे के पूरे लोगों में यानी एन बढ़ जाएगा, एन तरीके से, यानी कि देखिए ये तो सम में डिफरेंस है, तो पूरे के पूरे अब जितने बच्चे हो गए, इन चारों को जोड़ने के बाद जितने बच्चे हो गए वो कितने हो जाएंगे, वो हो जाएंगे पहले जितने बच्चे थे प्लस चार, ठीक। तो अगर ये मान लेते हैं कि अब एन बच्चे हैं तो इसको एन से डिवाइड करने पर 300 ग्राम बन रहा है। 300 ग्राम को अगर मैं केजी में कन्वर्ट करूं तो कहीं ना कहीं 0.3 आएगा। तो अगर एन का वैल्यू निकालना है तो कैसे निकालोगे, एन बराबर हो जाएगा, एन बराबर हो जाएगा six divided by zero point three. Zero point three से काटोगे तो कहीं ना कहीं 20 स्टूडेंट्स आ रहा है, 20 स्टूडेंट्स। मतलब देखिए मैं यहां कर ही क्या रहा हूं, मैं ये देख रहा हूं कि ये Average में डिफरेंस है, ये एक्चुअली सम में डिफरेंस है और नंबर ऑफ स्टूडेंट्स है। मतलब पहले अभी यहां पर अगर 20 स्टूडेंट्स है तो अब पहले कितने बच्चे थे उसमें 4 ज्यादा हो गए, यानी ये स्टार्टिंग में अगर एक्स बच्चे, बच्चे थे उसमें 4 बच्चे जोड़ने के बाद इतने हुए, यानी स्टार्टिंग में जो एक्स नंबर ऑफ स्टूडेंट्स थे वो कहीं ना कहीं 16 हो जाएंगे, यही उत्तर होगा। क्योंकि देखिए ये जो बटने के बाद हुआ, ये, अ, 4 बच्चे आने के बाद हुआ, मतलब कहीं ना कहीं अभी पहले स्टार्टिंग में जो बच्चे थे वो एक्स प्लस 4 रहे होंगे, मतलब पहले 16 बच्चे होंगे। यही सवाल का उत्तर हो जाएगा, डी ऑप्शन इज करेक्ट. तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, आपके स्क्रीन के ऊपर आ चुका है, यहाँ पे दिया हुआ है there are three numbers such that the average of any two of them when added to the third number the sum obtained are 168, 174 and 180. What is the average of the original three numbers? तीन संख्या ऐसी है कि यदि उसमें से किसी दो का औसत तीसरे नंबर में जोड़ा जाता है तो प्राप्त संख्या जो होती है वो क्रमशः एक सौ, one sixty eight, one seventy four और 180 हो। तो औसत क्या है तीनों संख्या का हमें ज्ञात करना है। देखिए जब भी आपको दिया हुआ है कि आपने क्या किया, दो नंबर का औसत लिया और तीसरे नंबर में जोड़ा, तो वैल्यू कितना आया, तो 168 आया। तो तीन नंबर है ए बी सी, इसमें फिर बाकी दो नंबर्स को जोड़ा, औसत लिया और इसमें जो एक नंबर छूट गया उसको जोड़ा, तो यहां पर 174 आया। एक और बार हमने क्या किया, दो नंबर को जोड़ा, यानी कि सी और ए जो बच गए थे उनको जोड़ा, इसका औसत लिया और इसके बाद जो छूटा हुआ नंबर था बी इसमें जोड़ा, तो तीसरा नंबर आया 180। अगर आपसे पूछा जा रहा है कि तीनों संख्या का Average क्या है ये निकालिए, तो क्या करना है, तीनों को जोड़ के डिवाइडेड बाय 6 कर देना है। मतलब 168 प्लस 174 प्लस 180 डिवाइडेड बाय 6 करोगे, यही आपका Average हो जाएगा ए बी सी का। ठीक है, ऐसा क्यों हो रहा है वो मैं आपको बताऊंगा। पहले बताइए इसका वैल्यू कितना है, 8 और 4 जोड़ोगे 12 आएगा, एक कैरी फॉरवर्ड, तो यहां पर बन गया ये 7 प्लस 7 14 प्लस 8 करोगे तो 22 आ रहा है, 2 और 2 गुण आगे बढ़ गया, मतलब दो और तीन यानी पांच आ रहा है, फाइव डिवाइडेड बाय सिक्स करोगे तो five twenty two divide by six कितना आ जाएगा, आठ बार जाएगा आपका अड़तालीस से, अड़तालीस के बाद फोर्टी टू आ रहा है यानी एटी सेवन कहीं ना कहीं जो है सही जवाब हो जाएगा, ठीक। Eighty seven is the correct answer for this question. ऐसा हो क्यों रहा है, अब इसके बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। देखिए ऐसा हो इसलिए रहा है क्योंकि जैसे ही आप यहां पर जोड़ेंगे इन सभी वैल्यूज को एक बार जोड़ लेते हैं, तो आप देखिए जब इन तीनों को जोड़ा जाए तो सी एक बार, ए एक बार और बी एक बार, यानी A plus B plus C आ गया, करेक्ट, तीनों को जोड़ेंगे। अब यहां पे ए और ए दो बार है, ये जो Average वाले पार्ट में ए यहां पर भी है, ए यहां पर भी है, बी यहां पर भी है, बी यहां पर भी है, सी यहां पर भी है, सी यहां पर, मतलब दो बार ए है, दो बार बी है, दो बार सी है, और इन सब का आधा आधा जोड़ रहे हैं, मतलब दो बार ए लेने के बाद उसका आधा किया तो कितना बचा, ए बचा। दो बार बी को जोड़ने के बाद उसका भी आधा करोगे तो बी बचेगा, दो बार सी लेने के बाद उसको आधा करोगे तो फिर से सी बचेगा, यानी कुल मिला के ए बी सी जो है ये पूरा का पूरा दो बार है। तो यहां पर जब आप इन तीनों को जोड़ेंगे तो कहीं ना कहीं ये ट्वाइस ए बी सी के बराबर है। ये किसके बराबर था, ये टू टाइम्स ए बी सी के बराबर था। और क्योंकि जब Average की बात हो रही है तो Average क्या होता है, तो A plus B plus C divided by two three होता है। तीन वैल्यूज है तो तीन वैल्यू का Average निकालना है तो डिवाइड बाय थ्री करना है। मतलब यहां जो वैल्यूज आया उसका पहले आधा करना होगा तब जाके A plus B plus C आएगा, और उसका वन थर्ड करना पड़ेगा तब जाके Average आएगा। मतलब कि कुल मिला के क्या करना है, इन सब का वन सिक्स्थ करना है, तो वही मैंने यहां किया है। डायरेक्टली इसका जोड़ो और डिवाइडेड बाय सिक्स कर दो तो आपका Average निकल के आ जाएगा। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, four different positive numbers are written in ascending order. One third of the average of the four is 19 less than the greatest number. If the average of the first three numbers is 12, then find the greatest number among them. ठीक है, चार अलग-अलग धन संख्याएं हैं, आरोही क्रम में लिखे जाते हैं। सभी चारों संख्याओं का औसत जो है एक तिहाई है। इन सभी संख्याओं में से सबसे बड़ी संख्या से जो है 19 कम है। यदि पहली तीन संख्याओं का औसत जो है वो 12 है तो आपको बताना है कि दी गई संख्या में सबसे बड़ी संख्या क्या है। तो देखिए मान लेते हैं ए जो है इससे बड़ा बी है, इससे बड़ा सी है, इससे बड़ा डी है। चार संख्या इस तरीके से दी हुई है। इसके बाद बोला कि one third of the average of the all four numbers, तो पूरे चारों नंबर्स का जो Average है यानी A plus B plus C plus D का जो Average है ये क्या होगा, डिवाइडेड बाय चार, ये इसका Average होगा। इसका जो एक तिहाई है, ठीक है, one third of the average of, यानी कि इसका जो एक तिहाई है ये 19 लेस देन है greatest number of the all, मतलब कि ये 19 लेस देन है, डी से 19 कम है, ये दिया हुआ है, है ना। तो एक तिहाई चारों संख्या का औसत का एक तिहाई इन सभी संख्या से सबसे बड़ी संख्या में से आपका 19 कम है। अब दिया हुआ है पहली तीन संख्या का औसत जो है वो 36 है, मतलब अगर पहले तीन संख्या A plus B plus C जो है इसका औसत जो है वो कहीं ना कहीं 12 है, सॉरी 12 है, तो 36 क्या होगा, इनका सम हो जाएगा। मतलब कहीं ना कहीं ये जो A plus B plus C है, इस A plus B plus C को मैं हटा सकता हूं यहां से, A plus B plus C को हटा के मैं क्या लिख सकता हूं, तो यहां पर मैं 36 लिख सकता हूं।
छत्तीस लिख सकते हैं, क्योंकि a plus B plus C का Average बारह था तो इसका सम जो है वो कहीं ना कहीं छत्तीस हो जाएगा। अब इसको सॉल्व करते हैं तो ये थर्टी सिक्स या थ्री को उधर भेज देते हैं तो कहीं ना कहीं, या फिर इस थर्टी सिक्स को अगर पूरी तरह से ब्रैकेट हम खोल दें तो कहीं ना कहीं ये बारह बन जाएगा, सॉरी तीन बन जाएगा, थर्टी सिक्स को काटने पर तीन प्लस ये डी बाय बारह बन जाएगा, ठीक है, is equal to D minus of उन्नीस आ जाएगा। बस इसको सॉल्व करिए तो आपका ग्रेटेस्ट नंबर निकल के आ जाएगा यहां से। सबसे बड़ी संख्या क्या है बताइए? अगर मैं उन्नीस को इधर लेकर आऊं तो कहीं ना कहीं बाईस आ जाएगा, तीन प्लस उन्नीस। इस डी बटे बारह को दूसरे तरफ ले जाओगे तो डी माइनस डी बटे बारह होगा, मतलब कहीं ना कहीं डी माइनस डी बटे बारह का वैल्यू ग्यारह डी बटे बारह आ जाएगा। ग्यारह से काटने पर दो आ रहा है, मतलब डी कितना हो गया तो ट्वेंटी फोर हो जाएगा। सबसे बड़ी संख्या जो है वो कहीं ना कहीं चौबीस है। सी इस सवाल का बिल्कुल सही उत्तर है। ठीक है, आशा करता हूं ये सवाल आपको अच्छे से समझ में आया होगा। चलिए अब हम आगे बढ़ेंगे। Average age of 30 students in a class is 15. Six students in this class have an average of 16 years. Then find the average of the remaining 24. एक कक्षा में 30 छात्रों का औसत आयु 15 वर्ष है। यदि इनमें से 6 छात्रों का औसत आयु 16 वर्ष है तो शेष 24 छात्रों का क्या Average होगा? तो टोटल देखिए, कक्षा में जो छात्र हैं वो 30 छात्र हैं। 30 छात्रों में बताया गया कि इसमें से 30 छात्रों का जो औसत था वो कितना था, 15 इयर्स था, 15 इयर्स। ठीक है, इस तरीके से लिख लेते हैं, यहाँ deviation ही लगाएंगे। यहाँ पर भी 30 स्टूडेंट्स जो है इनका जो Average था वो कितना था, एज वो था 15 इयर्स था, 15 साल था। इसमें से जो 6 बच्चे हैं, 6 स्टूडेंट्स हैं, 6 स्टूडेंट्स का जो औसत एज है वो कितना है, तो 16 इयर्स है, 16 इयर्स है। अब रिमेनिंग 24 स्टूडेंट्स का Average क्या होगा ये हमें निकालना है। तो बहुत सिंपल सी बात है, आप यहां लगाइए deviation. मैं मान लेता हूं कि यहां पर भी एज 15 होना चाहिए था तो यहां पर भी एज 15 ही होगा, सबका एज 15 15 तो शांति रहती कि इसका भी एज 15 है, इसका भी एज 15 है। लेकिन हुआ क्या कि 6 बच्चे जो है वो कहीं ना कहीं 15 से एक ज्यादा ले गए एज, क्योंकि अगर ये 15 से एक ज्यादा ले गए तो ऐसे 6 व्यक्ति थे तो 6 बच्चे थे, तो यहां पर इस 6 का नुकसान बाकी 24 लोगों को भरना पड़ेगा। तो अगर यहां पर 6 कम हो रहा है तो ये सम में कम हो रहा है, और यहां पर हमने जो 15 लिखा है कहीं ना कहीं Average में है। तो 24 लोगों में ये 6 का नुकसान बटेगा, तो यहां पर 24 डिवाइड कर लेते हैं, यही है आपका deviation. तो अगर मैं इसको वन बाय फोर लिखूं तो कहीं ना कहीं इसमें 15 में से मैं 14 को एक साथ लिख लेता हूं, 14 साल को, और एक साल को आगे भेज देते हैं, तो one minus one by four हो रहा है। One minus one by four का मतलब कितना हो गया, थ्री बाय फोर हो गया। और थ्री बाय फोर ईयर का मतलब क्या हो गया, 12 से मल्टीप्लाई करोगे तो इतना महीना होगा, क्योंकि एक साल में 12 महीने होते हैं, तो तीन चौथाई साल में तीन चौथाई गुणे 12 महीने होंगे। 4 से काटने पर ये 3 बनेगा, मतलब कहीं ना कहीं यहां पर जो है 9 मंथ्स और बन रहे, मतलब 14 इयर्स एंड 9 मंथ्स जो है सवाल का सही उत्तर है। जितने लोगों यहाँ पे डी उत्तर आ रहा है, आप सभी का जवाब बिल्कुल सही है। ठीक है, तो D is the correct answer for this question.
चलिए यहाँ से अगला सवाल देखते हैं। यहाँ दिया हुआ है average of Rakesh and Manoj. यहाँ पे दो व्यक्ति हैं, राकेश और मनोज, इनका जो Average एज है ये कहीं ना कहीं कितना है तो 15 साल है। फिर मनोज और अजय का जो Average एज है ये आपका दिया हुआ है कहीं ना कहीं 12 साल है, और राकेश और अजय का जो Average एज है ये कहीं ना कहीं आपको दिया हुआ है 13। आपको निकालना क्या है, आपको निकालना है इसमें से मनोज का एज क्या होगा। तो डायरेक्ट शॉर्ट ट्रिक बताऊंगा मैं आपको यहाँ पे क्या करना है। सिंपल सी बात है, आपको कुछ करना नहीं है। जिसमें जिसमें मनोज दिखा, इसमें दिखा मनोज और इसमें दिखा मनोज, तो मैं क्या करूंगा यहाँ पे 15 और 12 को जोड़ दूंगा। मुझे यहाँ पर मनोज नहीं दिखा तो मैं इस 13 को यहाँ पे घटा दूंगा। तो वैल्यू कितना है भाई, पा-, 15 प्लस 12 करोगे तो कहीं ना कहीं 27 माइनस का 13 करोगे तो 14 साल जो है ये मनोज का एज है। ठीक, सिंपल शॉर्ट ट्रिक है, ये भी स्टैंडर्ड पैटर्न है और ये कई बार सवाल आ चुका है एग्जाम में, आगे भी आने का चांस रखता है। यदि राकेश और मनोज का आयु जो था 15 साल था औसत आयु, मनोज अजय का 12 था और राकेश अजय का 13 था, तो मनोज का आयु निकालना तो जिसमें जिसमें मनोज है, यानी कि इसमें था 15 वाले में, इसमें भी मनोज था 12 वाले में, लेकिन इसमें नहीं था, तो जिसमें मनोज है 15 और 12 उसको जोड़ दीजिए, जिसमें मनोज नहीं है 13 उसको घटा दीजिए, 14 साल जो है वो मनोज का एज हो जाएगा। पूरा सॉल्व करना चाहते हैं तो तीन इक्वेशन है, तीन वेरिएबल है, तीनों को जोड़ देते हैं। तीनों को जोड़ोगे तो कहीं ना कहीं आप देखिए राकेश दो बार, मनोज दो बार, ए दो बार, तो मतलब कैलकुलेट करोगे तो R plus M plus A दो बार आ जाएंगे, दो बार आ जाएंगे, और डिवाइडेड बाय 2 नीचे है तो ये कट जाएगा। तीनों को जोड़ने पर कहीं ना कहीं ये 15 और 12 27 प्लस 13 करोगे तो 40 आ रहा है, 40, दो दो कट गए। अब यहां से आपको किसका एज निकालना था, एम का एज निकालना था, तो अगर एम चाहिए तो मुझे यहां से आर और ए वाले को हटाना पड़ेगा। तो आप खुद ही बताइए यहां से आपका आर और ए का वैल्यू आ जाएगा कि आर प्लस ए कितना है, आर प्लस ए है 26 और R plus M plus A जो है वो 14 40 है। तो आर और ए के जगह मैं अकेले क्या लिख सकता हूँ, 26 प्लस एम लिख सकता हूँ। अगर 26 प्लस एम इसके बराबर है तो एम बराबर 14 हो जाएगा, लेकिन इसकी कोई आवश्यकता नहीं है। जब हमारे पास शॉर्ट ट्रिक्स है तो शॉर्ट ट्रिक्स कहाँ लगाना है ये सीख लीजिए। जब दो दो व्यक्तियों का Average करके तीन व्यक्तियों का Average दिया हुआ है, एक एक को छोड़ के, वहां से अगर किसी एक पर्टिकुलर पर्सन का Average निकालना है तो डायरेक्टली क्या करोगे, इन सभी को आपको क्या करना है, जोड़ना है, ठीक, यानी कि इन, उन सभी को जोड़ना है कि जिसमें एम था उन दोनों को जोड़ना है और एक वैल्यू को घटा देना है। साथ ही साथ अगर सवाल में ऐसा पूछ ले कि तीनों का Average बताइए क्या है, तो तीनों का Average निकालने का तरीका क्या है कि तीनों को जोड़ के आप यहां से डिवाइडेड बाय 3 कर दीजिए, क्योंकि देखिए अगर मैं तीनों को जोड़ता हूं तो वैल्यू क्या आ रहा है, तीनों का सम आ रहा है, और तीनों का सम डिवाइडेड बाय 3 करोगे तो तीनों का इकट्ठा Average निकल के आ जाएगा, ठीक है। 35 स्टूडेंट्स थे किसी हॉस्टल में, if the number of students is increased by 7 then the expense of the mess is increased by 42 per day. What is the average expenditure per head and the average ex-, while the ex-, average expenditure per head diminishes by 1 rupees. Find the original number of, find the original expenditure of the mess. ठीक है, एक हॉस्टल में क्या है तो 35 बच्चे, सात छात्र आ जाते हैं तो मेस में प्रतिदिन जो है वो बयालीस रुपए बढ़ जाता है, जबकि प्रति छात्र एक रुपए कम हो जाता है। तो मेस का प्रारंभ में कुल खर्च क्या था ये हमें ज्ञात करना है। चलिए इस सवाल को समझते हैं। यहां पे दिया हुआ है कि एक पैंतीस स्टूडेंट्स थे, थर्टी फाइव स्टूडेंट्स थे किसी हॉस्टल में, ठीक है। और इसमें बोला गया कि जब सात स्टूडेंट्स और बढ़ जाते हैं, जब सात स्टूडेंट्स और बढ़ जाते हैं मतलब स्टूडेंट्स कितने हो जाएंगे, तो बयालीस स्टूडेंट्स हो जाएंगे। इस वक्त जो Average एक्सपेंस होता है वो एक्सपेंसेस बयालीस रुपीस से बढ़ जाता है। कितने से बढ़ जाता है, तो प्लस बयालीस रुपीस से एक्सपेंस बढ़ जाता है। लेकिन average expenditure per head, per head की जो Average एक्सपेंडिचर है वो एक रुपए से कम हो जाती है। मतलब अगर यहां पर Average जो था, यहां पर अगर Average जो था वो एक्स रुपया का हो रहा था, तो यहां पर जो Average हो रहा है वो एक्स माइनस एक रुपया का हो रहा है, ठीक। Find the original expenditure of mess. तो ओरिजिनल एक्सपेंडिचर जो है, अब देखिए सम बराबर क्या होता है, तो सम बराबर होता है Average मल्टीप्लाइड बाय नंबर, यही होता है। मतलब शुरुआती तौर पे जो हमारा एक्सपेंडिचर हो रहा था वो पैंतीस मल्टीप्लाइड बाय एक्स, थर्टी फाइव एक्स हो रहा था, और सवाल में हमसे यही निकालने को कहा गया। बाद में अगर आप देखोगे तो यहां पर जब x माइनस वन हो गया Average, तो forty two into x minus one हो रहा है, ठीक है। तो इन दोनों का जो सम है, मतलब डिफरेंस है, वो कहीं ना कहीं बयालीस का है। मतलब मैं ऐसा लिख सकता हूं कि forty two x minus one, जो कि बाद में इस तरीके का Average हुआ, वो कब हुआ, जब पैंतीस एक्स का पहले का हमारा जो Average सम था, थर्टी फाइव इंटू एक्स का जो हमारा सम था, इसमें बयालीस रुपए और बढ़ाने पर। क्यों? क्योंकि आपको दिया गया है कि यहां पर Average तो कम हुआ एक्स वन से, लोग जो है वो बयालीस हो गए, तो सम जो होता है वो Average इंटू नंबर होता है। तो पहले जो टोटल एक्सपेंडिचर आ रहा था वो पैंतीस इंटू एक्स आ रहा था, लेकिन बाद में क्या हुआ, बयालीस रुपए से खर्च बढ़ गया, तो इसमें बयालीस रुपए जोड़ देते हैं, और बाद का जो खर्च है, बाद का जो खर्च है वो कहीं ना कहीं forty two into x minus one होगा। तो ये दोनों इक्वल होने चाहिए कहीं ना कहीं। तो अगर इसको सॉल्व करते हैं तो ये फोर्टी टू एक्स माइनस का फोर्टी टू है बराबर थर्टी फाइव एक्स होगा और प्लस का फोर्टी टू। अब देखिए थोड़ा स्मार्टली देखिए, ये सब लिखने की जरूरत नहीं है। आपको क्या करना था, आपको डायरेक्टली यहां पर ये थर्टी फाइव एक्स को इधर ले जाना था। तो देखिए फोर्टी टू और थर्टी फाइव माइनस करोगे तो सात एक्स आएगा। ये फोर्टी टू को दूसरे तरफ लेकर जाएंगे तो कहीं ना कहीं जुड़ेगा तो एटी फोर हो जाएगा। मतलब x बराबर क्या है, x बराबर बारह। अब सवाल ये नहीं था कि आप बताइए x का मान क्या, आपसे पूछ रहा था कि ओरिजिनल एक्सपेंडिचर कितना था मेस का, प्रारंभ में कुल खर्च कितना हो रहा था ये निकालना था। तो x बराबर मैंने लिख दिया बारह, तो बारह मल्टीप्लाइड बाय पैंतीस कर लेते हैं, थर्टी फाइव मल्टीप्लाइड बाय बारह, अगर छह से मल्टीप्लाई करोगे तो कहीं ना कहीं दो सौ दस होता है, इसका दुगना है, मतलब कहीं ना कहीं फोर ट्वेंटी रुपीज जो है इतना खर्चा हो रहा था पहले का, ठीक। तो C is the correct answer for this question. आशा करता हूं ये सवाल भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा।
अब दो चीजें और इंपॉर्टेंट जो हमें सीखना है वो है बैटिंग Average और बॉलिंग Average, ठीक है। There is some average of 11 innings for a batsman. He scores 90 runs in the 12th innings and his average decreases by 5 runs. What is his current average? तो देखिए यहां दिया हुआ है एक बल्लेबाज जो है वो ग्यारहवीं पारी में क्या बनाता है, तो औसत बन, औसत बनाता है। ग्यारहवीं पारी में कुछ उसका औसत होता है। बारहवीं पारी में 90 रन बनाने पर उसका जो औसत है वो पांच र-, पांच रन से घट जाता है। तो अब बताना है कि उसकी औसत कितनी है। तो देखिए यहां पर जब क्रिकेट की बात हो रही है, क्रिकेट की बात हो रही है तो कुछ टर्म्स लिखना जरूरी है। तो फटाफट मैं आपको ये टर्म्स बता देता हूं क्योंकि आपके एग्जाम में कई बार क्रिकेट के ऊपर प्रश्न आया है और आगे भी आने के चांसेस रखता है। जो लोग क्रिकेट देखते हैं आप लोग को पता होगा, लेकिन जो लोग क्रिकेट नहीं देखते हैं उन लोग को शायद ये चीजें पता नहीं होगी। तो यहां पर फटाफट हम लिख लेते हैं सबसे पहले batting average. Batting average, batting average का मतलब है बल्लेबाजी का औसत। ये होता है number of runs scored divided by number of innings played, innings played, ठीक। हिंदी वाले लिखेंगे कि बल्लेबाजी का जो औसत है वो क्या होता है कि एक बल्लेबाज कितने रन बनाता है, बल्लेबाज कितने रन बनाता है डिवाइडेड बाय कि बल्लेबाज कितने इनिंग्स खेला, ये होता है बैटिंग Average. सेकेंड होगा भाई बॉलिंग Average, यानी गेंदबाजी का औसत, बॉलिंग Average. बॉलिंग Average जो है ये होता है कहीं ना कहीं number of runs given, number of runs given, ठीक है, यानी गेंदबाज कितने रन देता है बटे में कितने विकेट लेता है इतने रन देने के लिए, number of wickets taken, wickets taken, ठीक है। अब आप खुद बताइए कि यहां पर बेहतर बल्लेबाज और बेहतर गेंदबाज का निर्णय कैसे होगा। आप लोग देख रहे हैं यहां बल्लेबाज जो है वो जितने रन बनाता है डिवाइडेड बाय जितने इनिंग्स खेला, ठीक, इससे बल्लेबाज का औसत निकलता है। मतलब जितना ज्यादा औसत होगा उतना ही ज्यादा बल्लेबाज रन बनाएगा और उतने ही कम इनिंग्स खेलेगा, क्योंकि अगर बल्लेबाजी का औसत बढ़ रहा है ये दो तरीके से बढ़ सकता है, इनिंग्स कम खेले और रन ज्यादा बनाए, है ना। तो आपको ये समझना है कि बल्लेबाज वो बेहतर होता है जिसका बल्लेबाजी का औसत ज्यादा बड़ा होता है, यानी बल्लेबाज अगर ज्यादा Average रखा है तो वो बेहतर बल्लेबाज कहलाता है। लेकिन बॉलिंग Average में उल्टा होता है, ज्यादा Average मतलब खराब गेंदबाज, कम Average यानी बेहतर गेंदबाज। क्यों? क्योंकि यहां Average निकल रहा है बॉलिंग Average कि कितने रन्स दे रहा है एक बॉलर डिवाइडेड बाय कितने विकेट्स ले रहा है। अब सपोज करिए कि 50-50 कोई रन दे रहा है एक एक विकेट लेने के लिए, तो कहीं ना कहीं बॉलिंग Average तो बहुत खराब हो गई। अगर किसी बॉलिंग Average अगर 10 है, इसका मतलब हर एक विकेट 10-10 रन देने पर एक एक विकेट ले रहा है, तो कहीं ना कहीं बहुत ही बेहतरीन बॉलर है। तो जितना कम बॉलिंग Average होगा उतना बेहतर बॉलर होगा, ठीक है। ये कुछ टर्मिनोलॉजीज हो गई। तीसरा है आपका रन रेट।
रन रेट जो होता है ये होता है number of runs, number of runs divided by number of overs, ठीक है, ओवर्स। यानी कि अगर हम एक बो-, अ, ओवर की बात करें तो एक ओवर में, एक ओवर में 6 बॉल्स होते हैं, 6 बॉल्स। और यहां से अगर, अ, एक ओवर की बात करें तो अगर सपोज करिए कि 100 रन बने 20 ओवर में, तो 100 बटे 20 कर दोगे, यानी एक ओवर में 5 रन का रन रेट है, यानी कि हर एक ओवर में 5-5 रन इस तरीके से एवरेज रन रेट है, ठीक। तो ये तो कुछ बात हो गई रन रेट की, बॉलिंग एवरेज यानी गेंदबाजी का औसत और बल्लेबाजी का औसत का। आशा करता हूं कि आपने ये सारी चीजें लिख ली होगी। अब इस सवाल पे आते हैं, यहां दिया है देयर वाज सम एवरेज, यानी कि 11 इनिंग्स में किसी गेंदबा-, अ, बल्लेबाज का कुछ एवरेज था। He scored 90 runs in the 12th innings and average decreased by 12, मतलब कि 12वें इनिंग्स में इसने क्या किया, ए माइनस ऑफ, अ, मतलब इसका रन जो था 12वीं इनिंग्स में वो 90 था, तो इसका एवरेज कहीं ना कहीं 5 से कम हो गया। तो एक्चुअली जो रन स्कोर्ड होता है वो रन स्कोर्ड कैसे लिख सकते हैं हम, ऐसा लिख सकते हैं ना, batting average, batting average multiplied by number of innings, ऐसा तो लिख ही सकते हैं, क्योंकि यहां अगर इनिंग्स लिखा हुआ है और यहां पर एवरेज लिखा हुआ है तो बैटिंग एवरेज क्या होता है, number of innings multiplied by this. मतलब पहले अगर 11 इनिंग की बात करूं तो बैटिंग एवरेज था 11 ए, इसमें 12वीं इनिंग का स्कोर जोड़ देते हैं जो कि कितना है 90 रन, और ये हो गया अब 11 इनिंग का स्कोर प्लस 12वीं इनिंग का स्कोर। जैसे ही इतना हम जोड़ लेते हैं, ये 90 है, तो आता है 12वीं इनिंग का स्कोर, और 12वीं इनिंग का स्कोर क्या है, 12 इंटू ए माइनस पांच, क्योंकि innings, number of innings multiplied by average यानी ए माइनस पांच करोगे तो कहीं ना कहीं आपका एवरेज आएगा। तो देखिए बताइए यहां से आप कैलकुलेट हो जाएगा, 90 में इस 60 को लेकर आओगे तो 90 प्लस 60 यहां पर आ जाएगा, और ये 12 ए माइनस ग्यारह ए उधर जाएगा तो ए बचेगा, मतलब कहीं ना कहीं एवरेज जो है अभी 150 था पहले। अब करंट एवरेज पूछ रहा है तो अब उसका औसत कितना है पूछ रहा है, तो अब उसका औसत ए माइनस पांच है, मतलब कि अब 145 का एवरेज है बैटिंग एवरेज, ठीक है। तो ये डॉन ब्रैडमैन से भी बहुत ही बेहतरीन बैट्समैन है, क्योंकि डॉन ब्रैडमैन जो है वो 99 का एवरेज रखे थे, इनका एवरेज जो है कहीं ना कहीं 145 का है। चलिए ये तो कुछ बातें हो गई। अब देखिए इसको बिना इसके भी हम कैलकुलेट कर सकते थे कि एवरेज क्या है। इसके लिए आपको ये समझना होगा कि deviation का थोड़ा सा और डेप्थ में अगर आप सॉल्व करना चाहते हैं तो इस तरीके से समझिए कि यहां पर जो भी एवरेज था, सपोज करते हैं जो भी एवरेज था, इस एवरेज में इसने इतना कम रन बनाया कि आपके 5 से कम हुआ स्कोर, जो कि आपके 90, अ, मतलब कि 12 इनिंग्स में 5 से कम कर दे, मतलब पहले का जो एवरेज था इसमें इसने 60 रन कम बनाए, 60 रन कम बनाए, तभी जाके जो है ये जो स्कोर था वो 90 के बराबर था। क्यों? क्योंकि देखिए पहले जो Average था इस Average में उसने 5 कम Average लाया। 5 कम Average लाने का मतलब है कि अब 12 इनिंग्स में 5 कम, मतलब कि जो स्कोर इसने ट्वेल्थ, ट्वेल्थ इनिंग्स में किया वो पहले के Average से ओवरऑल देखा जाए तो 60 कम था, 60 कम था, तभी जाके ये 60 जो है 12 इनिंग्स में बराबर 5 5 5 5 बटेगा। और उसने बनाया कितना था तो 90 बनाया था, मतलब पहले का जो Average ए है वो कहीं ना कहीं 150 था। तो बिना आप कोई कैलकुलेशन किए डायरेक्टली आप deviation लगा के कर सकते हैं, ठीक। अब यहां से बॉलिंग Average का प्रश्न है कि बॉलिंग Average में बॉलर जो है वो 12.44 था। He took 5 wickets for 26 runs in the next last match and his average improves by 0.4. Find the number of wickets before the last match. देखिए एक गेंदबाज का बॉलिंग Average जो है वो कहीं ना कहीं 12.4 था। अंतिम मैच में इस खिलाड़ी ने क्या किया तो 26 रन देकर 5 विकेट लिए और उसकी जो बॉलिंग Average है वो कहीं ना कहीं जो है 0.4 से सुधा-, सुधर जाती है। तो अंतिम मैच के पहले उसने कितने विकेट लिए थे ये हमें बताना है। तो देखिए इसको सॉल्व करते हैं। यहां पे दिया हुआ है कि बॉलिंग Average जो था वो इतना था, और अगर मैं number of wickets before the last match कह रहा है तो सपोज करते हैं कि उसने एक्स विकेट्स लिए थे, तो उसने जो रन दिए होंगे वो कहीं ना कहीं 12.4 एक्स इतने रन दिए होंगे, क्योंकि बॉलिंग Average जो है वो होता है रन्स डिवाइडेड बाय विकेट्स, ठीक है, विकेट्स बराबर Average होता है। तो अगर मैं रन्स की बात करूं तो रन्स बराबर क्या हो जाएगा, Average मल्टीप्लाइड बाय विकेट्स ही तो होगा। तो मैं यही कह रहा हूं कि बॉलिंग Average अगर 12.4 था, पहले का अगर नंबर ऑफ विकेट्स एक्स था तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर पहले उसने इतने रन दिए होंगे। अब इसने क्या किए, इसने 5 विकेट लिए और, और साथ में 26 रन दिया, मतलब एक्स्ट्रा उसमें 26 रन दे दिए। और ये जो रन है ये कहीं ना कहीं x प्लस 5 विकेट का Average बताएगा। और जब यहां पर कह रहा है कि 0.4 से उसका Average सुधर जाता है, सुधरने का मतलब बेहतर बॉलर वो होता है जिसका Average कम होता है। तो यहां पर आप फंस सकते हैं। 0.4 से अगर Average सुधर रहा है मतलब 12.4 में माइनस ऑफ 0.4 करना, मतलब अब Average 12 होगा। अब इसको सॉल्व करते हैं, ये 0.4 है और इस ट्वेल्व पॉइंट, ट्वेल्व एक्स को माइनस करोगे तो कहीं ना कहीं 0.4 एक्स आएगा। 26 को दूरे दूसरी तरफ ले जाओ तो 60 माइनस ऑफ 26 होगा तो ये 34 बन जाएगा। मतलब x का वैल्यू है 34 डिवाइडेड बाय 4 इंटू 10, मतलब कहीं ना कहीं 340 बटे 4 जो कि कहीं ना कहीं 85 आएगा। तो 85 इस सवाल का उत्तर है, क्योंकि अंतिम मैच के पहले उसने x विकेट्स लिए थे, बाद में उसने x प्लस 5 विकेट लिए, तो कहीं ना कहीं 85 जो है सवाल का सही उत्तर हो जाएगा। चलिए, in a team of boys of 27 whose age is decreased by 4 months when 4 students of 16, 17, 18 and 19 respectively are replaced by them by the same number of boys, then find the average age of the new boys. तो देखिए एक टीम है जिसमें 27 लड़के थे, इनका औसत आयु जो है 4 महीने से कम हो जाती है जब क्रमशः 16, 17, 18 और 19 साल के लड़के, 4 लड़के की जगह दूसरे 4 नए लड़के आ जाते हैं। तो नए लड़के जो है उनकी औसत आयु क्या है ये बतानी है। देखिए अब हो क्या रहा है, यहां पर चार लड़के जिनकी जो औसत आयु थी वो 16 वर्ष थी, 17 वर्ष थी, 18 वर्ष थी और 19 वर्ष थी। ये चारों के चारों जो है एक ग्रुप ऑफ टीम्स है, यहां पर 27 लोग हैं, इसमें से बाहर गए चार लोग। ये चार लोग जो बाहर गए उनका एज था 16, 17, 18 और 19। इनके जगह पे चार और लोग आए, 4 पर्सन्स न्यू आए, 4 न्यू पर्सन्स, ठीक है। और इन न्यू पर्सन पे आने पर क्या हुआ कि ये जो 27 लोग थे इनका जो Average है वो कहीं ना कहीं 4 मंथ से कम हो गया, 4 मंथ से कम हो गया। 4 मंथ से कम होने का मतलब minus of one by three years हुआ, क्योंकि एक महीने में बारह वर्ष, एक महीने में एक बटे बारह साल होता है, तो 4 महीने में कहीं ना कहीं एक बटे तीन वर्ष होगा, ठीक है। तो अगर 4 महीने से कम हो रहा है तो ये एक तिहाई कम हो रहा है, ऐसा हम लिख सकते हैं। तो अब यहां से समझते हैं कि ये जो 4 पर्सन है, ये 4 पर्सन का जो एज होगा, ठीक है, Average निकालना है ना हमें, Average निकालना है, तो कहीं ना कहीं इनका जो सम पहले होगा, सम होगा इन सभी का, वो हो जाएगा 16 प्लस 17 प्लस 18 प्लस 19 माइनस माइनस, क्योंकि देखिए जब इन सभी 27 लोगों का एज इतने से कम हो रहा है तो कहीं ना कहीं ये Average जितने से कम हुआ वो Average 27 लोगों में बट रहा था, मतलब इनका जो एज है कहीं ना कहीं 27 मल्टीप्लाइड बाय वन, वन बाय थ्री इतना कम होगा सम में, क्योंकि ये 1/3 जो है वो 27 लोगों में बटना है, मतलब इनका जो सम होगा, जो 4 नए लोग आए वो इतना माइनस ऑफ ये जो है इतना कम लेकर आएंगे, क्योंकि इतना अगर लेकर आते, जितना ये है उतना ही अगर लेकर आते तो Average जितना पहले था उतना ही Average अभी भी होना था, लेकिन 4 महीने से कम हो रहा है यानी कि 1/3 ऑफ एन ईयर से कम हो रहा है, तो ये इसलिए कम हो रहा है क्योंकि जितना एज बाहर गया उससे कुछ कम एज अंदर आया, कितना कम आया तो जितना पहले था माइनस जितने का नुकसान हो रहा है मल्टीप्लाइड बाय जितने लोगों में नुकसान हो रहा है Average में, ठीक है। चलिए, तो जब Average की बात होती है तो डिवाइडेड बाय 4 करना है, क्योंकि हमें यहां पर जो नए लड़के हैं उनका औसत आयु निकालना था, तो find the average of average सबका निकालना था, तो यहां से डिवाइडेड बाय 4 कर लेते हैं एक बार, ठीक। तो बताइए कितना होगा, 3 से काटोगे तो 9 बन जाएगा। अब 16 प्लस 17 प्लस 18 प्लस 19 देखते साथ समझ में आ रहा है कि इसका जो सम है वो कहीं ना कहीं 70 होगा, क्योंकि देखिए 16 प्लस 19 भी 35 होता है, 17 प्लस 18 भी पैंतीस होता है, 35 प्लस 35 करोगे तो 70 होगा, 70 बन गया, कंसेक्यूटिव टर्म्स है तो 70, 70 माइनस ऑफ 9 करोगे, 70 माइनस 9 करोगे तो कहीं ना कहीं 61 डिवाइडेड बाय 4 इसका Average हो जाएगा इन सभी का, जो कि 15.25 होगा, ठीक है। तो ये ए जो है सवाल का सही उत्तर, क्लियर, यहां तक बात समझ में आ गई होगी। चलिए अब इस सवाल के साथ मैं यहां पर इस वीडियो को रोकता हूं। थोड़ा सा एक छोटा सा पार्ट बचा हुआ है weighted average का, जो मैं अगले वीडियो में मिक्सचर alligation से स्टार्ट करते हुए उसको समझाऊंगा, क्योंकि देखिए weighted average कुछ और नहीं है बल्कि आपके alligation का थ्योरी जो बनता है वो weighted average से बनता है।
alligation क्या है? तो आपके Average को सॉल्व करने का एक तरीका, वो भी ऐसे तरीका जिसमें कि दो अलग-अलग क्वांटिटीज का अलग-अलग Average दिया हुआ है और जहां पे आप weighted average लगाते हैं वहीं पर alligation भी लगाते हैं। मिक्सचर alligation होता तो आसान है, लेकिन वो डिफिकल्टी वहां होता है जहां पर आप इसको समझ नहीं पाते कि लगाना कहां है, ठीक है। तो चलिए, इस वीडियो को अगर आपको पसंद आया होगा लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं, क्योंकि सारी चीजें फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल रही है और बेस्ट क्वालिटी कंटेंट के साथ ये चीजें आपको मिल रही है, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच। इस वीडियो को यहाँ पे मैं रुकता हूं, आने वाले वीडियोस में मिक्सचर alligation हम कवर करेंगे। Thank you so much.